हेलो CoderArmy, कैसे हैं आप सब लोग? तो यार मुझे पता है कल हमने लीट कोड के क्वेश्चंस किए थे और आपको काफी मजा आया था, और आज हमारा नया टॉपिक शुरू होने वाला है जिसका नाम है फंक्शन इन C++। घबराना नहीं है, पहली बात नया वर्ड सुन के जो पहली बार सुन रहे हैं। आज हम फंक्शन के बारे में पढ़ने वाले हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब हम आगे के टॉपिक कवर कर रहे होंगे, रिकर्सन, डीपी, ग्राफ, वहां ये बहुत ज्यादा यूज हो रहा होगा। तो आज पहले हम ये सीखेंगे कि फंक्शन होता क्या है, इसकी जरूरत ही क्यों पड़ी, ठीक, जरूरत ही क्यों पड़ी, तो वो समझते हैं पहले और फिर अपने कोड को इंप्लीमेंट करेंगे हम। चलिए शुरू करते हैं। यहां पे मैंने लिखा है फंक्शन इन C++। अब देखो यार, फंक्शन की मैं डायरेक्ट डेफिनेशन में विश्वास नहीं रखता। पहले हम एक प्रॉब्लम को लेते हैं। मान लीजिए मैंने आपको दो नंबर दिए हैं इनपुट पे, दो नंबर, ठीक, a equal to six, b equal to eight, दो नंबर आपको मैंने इनपुट पे दिए। मैंने बोला आपको क्या करना है, पहले आपको बताना है कि जो नंबर मैंने दिया है वो प्राइम नंबर है या नहीं है, प्राइम नंबर है या नहीं है, ठीक। अगर प्राइम नंबर है तो वन प्रिंट कर दो, नहीं है तो जीरो प्रिंट कर दो। सेकंड, जो पहला नंबर है सिक्स, उसका फैक्टोरियल भी ढूंढ दो, फैक्टोरियल, ठीक। मैं यहां पे ऐसे लिख देता हूं, मैं किसकी बात कर रहा हूं, prime number A, prime number A. Third problem, मैं कह रहा हूं फिर मुझे देखना बी का कि वो प्राइम नंबर है या नहीं है, प्राइम नंबर है या नहीं है बी वाला, ठीक। फिर मुझे ढूंढना है फैक्टोरियल उसका, फैक्टोरियल। फिर फिफ्थ में मुझे फिर से प्राइम नंबर ढूंढना है, कौन सा, कि बी माइनस ए का जो भी आंसर आएगा क्या वो प्राइम नंबर है या नहीं है, ठीक। और ए बी कुछ भी हो सकता है आपके, ओके। यहां पे मैंने सिर्फ एग्जांपल दे रखा है। फिर मैं कह रहा हूं कि यार प्राइम नंबर ढूंढो किसको, बी माइनस ए, क्या ये प्राइम नंबर है या नहीं है, और फिर इसी का आप फैक्टोरियल भी ढूंढ दीजिए। इतनी बड़ी प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपके पास है, जो उसका फैक्टोरियल आएगा मुझे आंसर में दे दीजिए। अब अगर मैं इसको इसमें रखूं तो मुझे पता है प्राइम नंबर सिक्स का सिक्स प्राइम नंबर है या नहीं है, बताइए भैया नहीं है, तो आंसर इसका तो आ जाएगा जीरो आउटपुट में, ठीक। मैं बोलूंगा फैक्टोरियल बताइए सिक्स का, तो वो होता है आई थिंक सेवन ट्वेंटी, ठीक। उसके बाद बी प्राइम नंबर है या नहीं है, नहीं है तो zero output. Factorial of eight कितना होता है, सेवन का फाइव जीरो फोर जीरो, और मान लेते हैं मोटा मोटा फोर जीरो समथिंग होता होगा, चालीस हजार, फोर्टी थाउजेंड कंसिडर कर लेते हैं जितना भी होता होगा, ठीक। प्राइम नंबर है बी माइनस ए, एट में से सिक्स गया टू, नहीं है तो आउटपुट में zero. Factorial of B minus A मतलब टू का फैक्टोरियल टू, तो मुझे स्क्रीन में ये आउटपुट लेके आना है, ठीक। ये एग्जैक्ट नहीं है ये वाला, इसका जो भी आंसर होगा, आप प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपको क्लियर हो चुकी है।
ये मैंने देख लिया, ठीक, बी माइनस ए और sorry B minus A prime number होता है, टू प्राइम नंबर होता है ना, वन, ठीक। अब ये स्टेटमेंट हमने देख लिया, मैं बोलूंगा इसका आप कोड लिखना, आपको कोड मुझे लिखना है, आपको ये प्रॉब्लम दी गई है, आपको इसको कोड में कन्वर्ट करना है। अब मैं अगर इसको कोड में कन्वर्ट करने के लिए आपको बोलूं, आप कैसे करोगे इसे कन्वर्ट? फर्स्ट आप यही करोगे, मेन फंक्शन में आओगे, मेन फंक्शन में आ गए, इंट मेन, ठीक, ऐसी करके आओगे, हाँ भैया बोल दोगे दो नंबर जो भी हैं उनको मुझे दे दीजिए, इंट ए बी, ठीक, हाँ उनको मैंने इनपुट में ले लिया ऐसे करके, ओके यही करूंगा, हाँ भैया। उसके बाद मुझे पहले क्या करना था कि ए प्राइम नंबर है या नहीं है, तो मान लो यहां पे मैंने लिख दिया कोड, कोड लिख दिया प्राइम नंबर का, प्राइम नंबर का कोड लिख दिया यहां पे, ठीक, जो बताएगा ए प्राइम नंबर है या नहीं है। फिर उसने बोला था ये फैक्टोरियल है या नहीं है, तो मान लो मैंने यहाँ पे उसका फैक्टोरियल का कोड लिख दिया, अज्यूम कर लो यहां मैं ऑलरेडी आते हैं किसका, ए का। फिर से उसने कहा कि बी क्या प्राइम नंबर है या नहीं है, तो मैंने उसका कोड यहां पे लिख दिया। फिर ये प्राइम का हो गया, ये फैक्टोरियल का हो गया, तो मैंने यहाँ पे बी का और बी का। फिर से उसने सेम कहानी मुझे दोबारा पूछी थी, तो मुझे पता है मुझे फिर से किसका कोड लिखना है, प्राइम नंबर का, किसके लिए, बी माइनस ए के लिए, और लास्ट में फैक्टोरियल, ऐसे करके कोड लिख दिया मैंने, ऐसे करके, और ऐसे करके मेरा खत्म हो जाएगा, ठीक। ये मेरी प्रॉब्लम थी, ऐसे करके मैं कोड कर रहा हूं। यहाँ पे जो भी प्राइम नंबर का कोड होगा, यहाँ पे जो फैक्टोरियल का कोड होगा, जो इसका होगा, वो सब मैं लिख रहा हूं। अब ऐसी अगर मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन आ जाए, अभी तो दो नंबर है, मान लो यहाँ पे दस नंबर आ जाए और मुझे सेम काम कहे कि पहले का प्राइम नंबर ढूंढो, दूसरे का फैक्टोरियल, फिर प्राइम नंबर फैक्टोरियल, इस टाइप से, तो क्या मैं बार बार ये कोड लिखता रहूं? एक बार मैंने प्राइम नंबर का मैंने देखा, मैं यहाँ पे कोड लिख दिया मैंने एक बार प्राइम नंबर का, एक बार प्राइम नंबर का कोड मैंने यहाँ पे लिखा है, एक बार मैंने यहाँ पे लिखा है, जबकि कोड सेम ही होने वाला सबका, सबका कोड सेम ही होने वाला होने वाला ना। अगर मैं आपको बोलूं प्राइम नंबर का कोड क्या होगा, तो सेम ही होगा सबका, है ना, सेम ही होगा लगभग, ठीक। तो वही कोड मैं सेम बार बार लिख रहा हूं, फैक्टोरियल का कोड भी मैं बार बार लिख रहा हूं। अब इसमें क्या होता है, फंक्शन की जो रिक्वायरमेंट आई वो यहीं से आई है कि भाई अगर एक बार आपने कोड लिख लिया किसी का, उसे बार बार मत लिखो, फालतू में टाइम वेस्ट है। मैंने एक बार यहां लिख दिया, एक बार यहां लिख दिया, एक बार यहां लिख दिया, ठीक। तो भाई आप, अब आप बोलोगे भैया कि जो ये वाला होगा उसका कोड तो कुछ ऐसा दिखेगा कि for int i equal to two से आई लेस देन ए, ऐसे करके आई प्लस प्लस, और जो ये वाला प्राइम होगा उसका ऐसा दिखेगा, I equal to two. तो भैया कोड कोड तो सेम नहीं हुआ, ये थोड़े अलग दिख रहे हैं। मैंने कहा ये यहाँ पे तो सिर्फ मैं वैल्यू पुट कर रहा हूं ना, यहाँ पे तो सिर्फ मैं वैल्यू पुट कर रहा हूं, कोड तो लगभग सेम ही है सबका, लॉजिक सबका सेम ही है, ठीक है, सिर्फ चेंज आएगा तो इस पे आएगा ए और बी पे, बाकी कोड तो पूरा सेम ही होगा। हाँ भैया ये क्लियर है। तो भाई ये यही कहता है कि अगर एक बार तुमने कोड लिख दिया उसको बार बार मत करो, मत करो, मत लिखो, एक बार लिख दो प्राइम नंबर का कोड एक बार, और उसको यूज करते रहो। मतलब एक बार मैंने प्राइम नंबर का कोड लिखा, उसको कहीं पे रख दिया, ठीक। अब मैं यहां पे खड़ा होके बोलूंगा कि ए प्राइम नंबर है या नहीं है, तो मुझे मेरा आंसर मिल जाना चाहिए। फिर मैं बोलूंगा बी प्राइम नंबर है या नहीं है, तो मुझे मेरा आंसर मिल जाना चाहिए। फिर मैं बोलूंगा बी माइनस ए प्राइम नंबर है या नहीं है, तो मुझे मेरा आंसर मिल जाना चाहिए। कोड में एक ही बार लिखूंगा बस। सेम मेरा फैक्टोरियल में, यहां पे भी सेम, यहां पे भी सेम, यहां पे भी सेम, सेम ही कोड यूज हो रहा है, कॉपी पेस्ट हम कर रहे होंगे। यहां तक क्लियर? हाँ भैया क्लियर। तो यहां पे जो कॉन्सेप्ट आता है किसका आता है? फंक्शन का। जी हाँ, फंक्शन में यही होता है कि आपने एक कोड को एक बार लिख दिया, ठीक है, उसको आप बार बार यूज कर सकते हो। तो जब भी मैं फंक्शन लिखता हूं तो रीयूजेबिलिटी बढ़ जाती है, मतलब एक ही कोड को मैं बार बार इस्तेमाल कर सकता हूं, मुझे ये बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। वो कैसे होगा वो अभी हम जानेंगे, ठीक। सेकंड, मेरी रीडेबिलिटी बढ़ती है। रीडेबिलिटी मतलब अगर आप ऐसे करके कोड को लिखते हो, ऐसे करके, तो कितना गिचर पिचर कोड हो जाएगा आपका, क्लीन कोड नहीं दिखेगा। अभी मैं दिखाऊंगा कैसे आपका क्लीन कोड दिखेगा। अब देखो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, ठीक। आपको बनाने यहाँ पे फंक्शंस, फंक्शन मुझे बनाने। अब फंक्शन कैसे दिखता है पहले हम वो जानते हैं, फिर हम इसी क्वेश्चन पे जंप करेंगे, इसको हमने कैसे करके सॉल्व किया। आई थिंक अब आपको शायद थोड़ा थोड़ा आइडिया लग गया होगा फंक्शन का कि फंक्शन का यूज क्या है। नहीं भी लगा अभी क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो मैंने बोला फंक्शन कैसे दिखता है, तो अगर मैं उसका फॉर्मेट बताऊं आपको तो ऐसा कुछ दिखता है। रिटर्न टाइप, यहां पे फंक्शन का नेम, घबराना नहीं है, ठीक। यहां पे आते हैं पैरामीटर वन, पैरामीटर टू, कितने भी आ सकते हैं, कॉमा कॉमा करके, ऐसे करके ये ब्रैकेट क्लोज होगा, ठीक। यहां पे होगा कोड पार्ट, ठीक है, और यहां पे रिटर्न वैल्यू, ऐसा कुछ ये दिखता है। यहां पे कोड पार्ट आएगा, कोड पार्ट यहां पे। भैया ये देख के तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा, ये तो सर के ऊपर से गया है जो आपने यहां पे लिखा है। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं, एक एक करके सबको डिबग करते हैं। रिटर्न टाइप मतलब क्या होता है, पहले ये रिटर्न टाइप का मतलब क्या है, ये बोल रहा है कि ये जो आपने यहां पे जो भी कोड लिखा है वो मुझे क्या आंसर लेके देने वाला है।
ठीक, क्या वो मुझे एक इंटीजर वैल्यू आंसर में देगा, या फिर मुझे कोई कैरेक्टर वैल्यू देगा, या फिर मुझे कोई बुलियन देगा, या फिर फ्लोट, डबल, कुछ भी। ये रिटर्न टाइप वही बताता है कि ये जो फंक्शन जो भी मुझे आंसर देने वाला है उसका टाइप क्या है, सिंपल सा। ठीक, तो रिटर्न टाइप मेरे कितने तरीके के हो सकते हैं? रिटर्न टाइप की अगर मैं बात करूं, मेरा हो सकता है इंटर टाइप का, कि वो इंटर टाइप का आंसर दे रहा हो, है ना, मेरा फ्लोट टाइप का आंसर दे रहा हो, मेरा कैरेक्टर टाइप का आंसर दे रहा हो, डबल टाइप का दे रहा हो, कोई भी आपका ये हो सकता है। मतलब भैया मान लो मैंने यहां पे कोड लिखा है, कुछ भी कोड लिखा है, ठीक है, मान लो मैंने सम ऑफ एन नंबर का कोड लिखा है, वन से लेकर टेन तक का आंसर मुझे लेके दो, तो मैंने सबका सम करा, वो आया मेरा वन से लेकर टेन तक का सम मान लो फिफ्टी फाइव है, तो इसको पता चला कि इसको फिफ्टी फाइव आंसर में चाहिए, और वो किस टाइप का है, इंटीजर टाइप का, तो वो यही एक्सपेक्ट करता है। और ये रिटर्न क्या करता है, ये हमने कल के क्वेश्चन में भी देखा था, ये रिटर्न यही वैल्यू को इसको पकड़ाएगा, इसको पकड़ाएगा, ये वाली वैल्यू इसको पकड़ा देगा। ठीक, जो मेरा यहाँ पे सम ऑफ एन नंबर का निकला था, यहाँ पे मान लो मैं कोड लिख रहा हूं ऐसे, फॉर I equal to one से i less than equal to ten, i plus plus, एक सम वेरिएबल ले लेता हूं initially zero, sum of n number निकाल रहे हैं, तो मुझे पता है इसका होगा sum plus equal to i. तो यहां पे मैं लिख रहा हूं रिटर्न सम, जो भी सम के अंदर स्टोर है वो रिटर्न कर दो, वो इसको दे दो। ठीक, रिटर्न टाइप क्या देख रहा है कि ये सम का टाइप क्या था, सम का टाइप था इंटीजर, तो यहां पे जो भी आएगा वो इंटीजर आ सकता है, बुलियन आ सकता है, ऐसे लिखा रहेगा, इंटीजर बुलियन कुछ भी लिखा हुआ हो सकता है। अब अगला अगर मैं इसकी बात करूं, इसका नाम है फंक्शन नेम। क्या है? फंक्शन नेम। इसको आप कुछ भी नाम दे सकते हो, किसी भी फंक्शन को कुछ भी नाम दे सकते हो, ये आपकी मर्जी है। अगर मैं प्राइम नंबर का कोड लिख रहा हूं तो मैं इसको लिख दूं प्राइम, आपकी मर्जी, आप कुछ कुछ भी दे सकते हैं नाम, आपकी मर्जी है। अब ये क्या है भैया, ये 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 पैरामीटर्स, ये क्या होते हैं? मैंने कहा अभी इसको कुछ देर के लिए रहने देते हैं। ये है मेरा कोड का पार्ट जो मैं सॉल्व करने वाला हूं। ठीक, अभी यहां पे इन पैरामीटर को डिस्कस करेंगे। ये कितने भी हो सकते हैं, ये जीरो भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकते हैं। इनको देखने की आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ठीक, हाँ भैया समझ आ रहा है, समझ आ रहा है। अब मैंने यहां पे देखा कि जो रिटर्न टाइप है इतने टाइप की होती है। कई बार ऐसा होता है कि रिटर्न टाइप को मैं वॉइड भी लिखता हूं। वॉइड, वॉइड मतलब कि मैं कुछ आंसर ही एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं, मैंने जो भी फंक्शन कॉल लगाया मैं उससे कुछ आंसर एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा हूं। मैं नहीं चाह रहा कि तू मुझे कुछ ला के दे। मान लो मैं फंक्शन में हेलो वर्ल्ड प्रिंट करा रहा हूं, तो मैंने सी आउट हेलो वर्ल्ड लिख दिया, ठीक, तो मैं नहीं चाह रहा कि अब मुझे कुछ भी वो रिटर्न लाके आंसर में दे, तो वहां पे रिटर्न टाइप की जगह में वॉइड आ जाता है। अभी इसको अभी और आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अगर मैं अपने इस ओरिजिनल कोड में आऊं, ठीक, इससे आपको सब क्लियर हो जाएगा इस वाले एग्जांपल से। ये प्राइम नंबर का है, तो मैं बोल रहा हूं प्राइम नंबर का कोड मुझे एक बार लिखना है, एक फंक्शन इसका बनाऊंगा और एक फंक्शन मैं फैक्टोरियल का बना दूंगा, बाकी तो सब सेम ही है, बाकी सब सेम है, हाँ सेम है। तो मैं बोला मैं वही करने वाला हूं, वही मैं करने वाला हूं। अब देखो, ओके, सबसे पहले हम प्राइम नंबर का फंक्शन लिख देते हैं। देखो प्राइम नंबर कैसे दिखेगा, मैं चाह रहा हूं ये प्राइम है, ये फंक्शन का नाम हो गया, ठीक। प्राइम नंबर क्या आंसर देने वाला उसे कि वो नंबर प्राइम है या नहीं है, तो उसका रिटर्न टाइप हम बुलियन मान लेते हैं, क्योंकि वन और जीरो में वो आंसर देने वाला है कि कोई नंबर प्राइम है या नहीं है, ऐसे करके, ऐसे करके, ठीक, ऐसे करके मैंने कोड को लिख दिया। अब मैं यहां पे प्राइम नंबर का कोड लिख दूंगा। यहां पे आएगा क्या कि किस नंबर का प्राइम नंबर मुझे ढूंढना है, कौन सा नंबर है वो जिसका प्राइम नंबर मैं चाहता हूं ढूंढना, ठीक है। तो वो मैं यहां पे लिख देता हूं, यहां पे। तो मान लो वो नंबर है इंटीजर एन, एन वो नंबर है, उसका टाइप है इंट, ये इसको हम पैरामीटर कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? पैरामीटर कहते हैं, ठीक है। इस नंबर का मुझे ढूंढना है कि ये प्राइम है या नहीं है। यहां पे मैंने एक ही पैरामीटर दिया है, ठीक है। मैंने कहा मल्टीपल पैरामीटर भी होंगे, वो अभी हम डिस्कस करेंगे आगे। ओके, यहां पे एक ही चाहिए था मुझे, क्योंकि मुझे सिर्फ इसका ढूंढना आंसर कि प्राइम है या नहीं है। फंक्शन का नेम दे दिया, उसका रिटर्न टाइप दे दिया और ये पैरामीटर पास कर दिया कि इसका मुझे आंसर लेके ढूंढो। जो भी मैं यहाँ पे पास कर रहा हूं उसका मैं यूज कर रहा हूं अपने कोड के अंदर, ठीक। हाँ भैया, अब यहां पे मैं आया, यहां पे मैं क्या करूंगा बताइए। यहां पे मैं प्राइम नंबर का कोड लिखूंगा, जाहिर सी बात है। हाँ, प्राइम नंबर का कोड हम कैसे लिख सकते हैं? पहला तो वही हो जाएगा, अगर मेरा जो ये नंबर है अगर लेस देन टू हुआ, ठीक, उससे छोटे वाले कोई भी नंबर, टू से छोटे वाले कोई भी नंबर प्राइम नहीं होते, सबको पता है। हाँ, तो मैं रिटर्न कर दूंगा क्या, जीरो। जीरो रिटर्न करने का मतलब क्या है, इसको आप जीरो दे दो कि ये प्राइम नंबर नहीं है, सिंपल सा ही बोल रहा है, आपको प्रिंट नहीं कराना, सीधा जीरो इसके अंदर घुस जाएगा, खत्म। हाँ भैया खत्म। उसके बाद अगर एन और भी कोई वैल्यू हो सकती है, two three four five six seven eight, कुछ भी हो सकता है, वो तो हो सकता है, नहीं हो सकता, हो सकता है, हाँ भैया हो सकता है। तो मैं वही लिख रहा हूं कि टू से लेके उस नंबर तक हम चेक करेंगे, आई इक्वल टू टू से i less than n i plus plus, यही लिखते हैं हम प्राइम नंबर को चेक करने के लिए कि टू से स्टार्ट करते हैं कहां तक, एन माइनस वन तक, सारे नंबर चेक करो, अगर कोई भी नंबर उसे डिवाइड कर गया तो भैया वो प्राइम नंबर नहीं है। तो मैं वही लिखने वाला हूं, if n mod i equal to equal to zero, मतलब वो डिवाइड हो गया, अगर वो डिवाइड हो जाता तो वो प्राइम नंबर नहीं है, तो रिटर्न कर दो जीरो। जीरो रिटर्न करना मतलब प्रोग्राम यहां से खत्म करो, इसको जीरो दे दो सीधा, मैं नीचे नहीं जाऊंगा। यहां पे भी यही मतलब है, अगर मैं जीरो कर रहा हूं रिटर्न तो मतलब यहां नीचे आने की जरूरत नहीं है, यहीं पे खत्म कर दो, सिंपल है। हाँ भैया सिंपल है।
अगर वो प्राइम नहीं हुआ, अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं होती, ठीक, जरूरी थोड़ी ना ये कंडीशन ट्रू होगी, ठीक, तो अगर कोई भी नंबर है अगर वो ट्रू नहीं है तो फिर मैं क्या करूंगा, आगे दूसरे नंबर पे चेक करूंगा। तो उसके लिए मैं कुछ भी नहीं करना चाहता, यहाँ पे इसको हटा देते हैं। अब मैंने सारे नंबर पे चेक कर लिया, सारे जितने भी नंबर वहां पे प्रेजेंट थे उन पे मैंने चेक कर लिया कि if n mod i equal to equal to zero है तो रिटर्न जीरो कर दो, वो प्राइम नहीं है। और अगर कोई भी नहीं चलता तो मुझे पता है कि वो नंबर प्राइम नहीं था, सॉरी वो प्राइम था, तो रिटर्न कर दूंगा वन। ऐसे करके, ये करके भैया ये कर क्या रहा है मुझे समझ नहीं आया। मैंने कहा अभी रुको, मैं एक नंबर ले लेता हूं सेवन, नंबर सेवन लिया, मैं यहां पे आया, सेवन इसके अंदर आया पहले, सेवन क्या लेस देन टू होता है भैया नहीं होता, तो रिटर्न जीरो नहीं होगा। पहले वो यहां पे आया, आई इक्वल टू टू से आई लेस देन सेवन तक वो वैल्यू को चेक करेगा। अभी आई इक्वल टू क्या है मेरा, टू है, ठीक है। उसने देखा सेवन मोड टू क्या जीरो होता है, नहीं होता है, फिर से वो आई की वैल्यू को एक से बढ़ाएगा। फिर देखा उसने थ्री लेस देन अभी भी सेवन है, क्या seven mod three equal to equal to zero होता है, नहीं होता है, फिर से ऊपर गया, फिर आई की वैल्यू एक से बढ़ाई, क्या फोर लेस देन सेवन होता है, नहीं होता। क्या सेवन मॉड फोर जीरो होता है, नहीं होता है, फिर से ऊपर गया, फाइव कर दिया, क्या फाइव लेस देन सेवन होता है, नहीं होता है। क्या seven mod five equal to equal to zero होता है, नहीं होता है। एक से उसकी वैल्यू बढ़ा दी, क्या सिक्स लेस देन सेवन होता है, नहीं होता है। सेवन मॉड सिक्स क्या इक्वल टू इक्वल टू जीरो होता है, भैया नहीं होता है। फिर से मैंने वहां पे चला गया, मैं सेवन कर दिया, क्या सेवन लेस देन सेवन होता है, भैया नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है तो लूप ब्रेक करके बाहर आ गया, बाहर आ गया तो मतलब सेवन क्या था प्राइम, जैसे ही बाहर आया उसने रिटर्न वन कर दिया, वन रिटर्न इसको मिल गया कि वो नंबर प्राइम नंबर था, वो नंबर प्राइम नंबर था। सेवन प्राइम नंबर होता ना, सेवन को कैसे पता लगाऊंगा प्राइम है, टू से लेके कहां तक चेक करूंगा, सिक्स तक, कोई भी नंबर उसमें अगर डिवाइड कर दे तो वो प्राइम नंबर होगा, नहीं सॉरी प्राइम नंबर नहीं होगा। अगर टू से लेके सिक्स तक कोई भी नंबर अगर उसे डिवाइड कर देता है तो मैं बोल सकता हूं ना कि वो प्राइम नंबर नहीं है, ठीक। तो मैंने सब पे चेक कर लिया, अब मुझे एक का भी आंसर ऐसा नहीं मिला कि वो प्राइम नंबर था। तो अगर किसी के लिए भी नहीं मिला तो मतलब वो असली में प्राइम नंबर ही था। तो इसलिए जब वो लूप ब्रेक करके बाहर आया तो मैंने उसको बोल दिया रिटर्न वन, मतलब आप प्राइम नंबर ही हो सर। इस टाइप से इसका कोड लिखा, सिंपल है, सिंपल है भैया। अब मैं क्या करूंगा, ये मैंने लिख दिया इसके लिए कोड, किसके लिए, प्राइम नंबर के लिए, ऐसे करके बेहतरीन सा मेरा कोड ऐसे करके। अब मैं कह रहा हूं मैं फैक्टोरियल के लिए भी लिख देता हूं, इसके बगल में, इसके बगल में फैक्टोरियल। फैक्टोरियल क्या करना पड़ता है, मैं फैक्टोरियल ढूंढ रहा हूं, फैक्टोरियल किस टाइप का आंसर चाहिए आपको, फैक्टोरियल से आप क्या एक्सपेक्ट करते हो कि मुझे कुछ आंसर लेके दे दे, है ना। अगर मैं आपको बोलूं सिक्स का फैक्टोरियल क्या होता है तो आप मुझे कुछ आंसर लेकर दोगे, तो आपने बोला सेवन ट्वेंटी, तो सेवन ट्वेंटी किस टाइप का है, इंट टाइप का, तो उसका रिटर्न टाइप इंट हो जाएगा। क्लियर है, क्लियर है। यहां पे क्या आएगा भैया, यहां पे मैं बोला फंक्शन का नाम, फंक्शन का नाम फैक्टर रख लेते हैं या फैक्टोरियल कुछ भी रख सकते हो, ठीक है। किसका नम, किसका फैक्टोरियल ढूंढना है उसको मैं यहां पे लिख दूंगा इंटीजर एन।
ऐसे। क्लियर है? क्लियर है? हाँ। फैक्टोरियल कैसे ढूंढता हूं मैं बताइए। एक लिख देता हूं integer answer is equal to one, ठीक। अब आंसर के अंदर सारे नंबर मल्टीप्लाई करता जाऊंगा, वन इंटू वन वन, फिर टू से मल्टीप्लाई करूंगा, फिर थ्री से, फिर फोर से, अप टू एन तक मैं मल्टीप्लाई करता जाऊंगा, तो मुझे फैक्टोरियल मिल जाएगा। ठीक, ऐसे लिखूंगा answer equal to answer into I, ठीक, ये हो जाएगा कोड इसका। और उसके बाद जैसे ये खत्म हुआ मैंने बोल दिया ये आपका आंसर रहा, ये आपका आंसर रहा, ये आंसर इसको मिल गया। तो ऐसे करके मैं फंक्शन को लिखता हूं। तो जब मैं ऐसे ये लिखता हूं तो इसको बोलते हैं फंक्शन डिक्लेयर करना। ये जब मैं कर रहा हूं इसको बोलते हैं फंक्शन डिफाइन करना। ये फंक्शन डिफाइन हो गया आपका, और ये हो गया फंक्शन डिक्लेयर। जब मैं सिर्फ इस लाइन को लिखता हूं ये फंक्शन डिक्लेयर हो गया, ये फंक्शन को मैंने डिक्लेयर कर दिया, ये फंक्शन डिफाइन हो गया। डिफाइन मतलब कि वो फंक्शन करेगा क्या, ठीक। ये फंक्शन का नाम हो गया, ये क्या हो गया पैरामीटर हो गए, ये रिटर्न टाइप हो गया और ये रिटर्न वैल्यू हो गया। क्या वैल्यू वो रिटर्न करने वाला, क्या वैल्यू वो रिटर्न करने वाला है। तो मैंने ये कोड लिख दिया है, मुझे पता है ये मेरा प्राइम नंबर का कोड है और मुझे पता है ये मेरा फैक्टोरियल का कोड है, ठीक। मैंने कहा दोनों को एक एक बार लिखने की जरूरत पड़ती है। अब जो मेरी प्रॉब्लम थी उसको मैं कैसे रिजोल्व कर दूंगा वो देखते हैं, ठीक। मेरी प्रॉब्लम क्या थी, अब मैं मेन फंक्शन में आता हूं, उन दोनों को मैंने मेन फंक्शन के बाहर लिखा है, उनको मेन फंक्शन के अंदर नहीं लिखा, उनको बाहर उठा के रख दिया बस। मैंने बोला था बार बार मैं एक ही कोड लिख रहा था, पहले फैक्टोरियल का एक बार, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार। मैंने कहा वो हेडेक नहीं चाहिए, मैंने एक बार कोड लिखा और एक जगह में उसे फिक्स कर दिया। प्राइम का कोड लिखा, एक जगह में रखा, फिक्स कर दिया। दोनों का एक एक बार ही लिखा है। कहां लिखा, मेन फंक्शन से बाहर लिखा है, ठीक, दोनों को एंड मेन ऐसे करके दिखेगा। क्लियर है? हाँ भैया, मैंने दोनों नंबर ले लिए। मान लो इंटीजर ए और बी, इनका मुझे ढूंढना था, ठीक, सी इन ए और बी, ठीक है, ठीक है भैया। अब मैं क्या करने वाला हूं, सबसे पहले उसने क्या कहा था कि भैया ए प्राइम नंबर है या नहीं है वो मुझे लाके दे दीजिए। ए प्राइम नंबर है या नहीं है वो आप मुझे लाके दे दीजिए। तो मुझे क्या करना है, मुझे पता है मैं प्राइम नंबर का कोड लिख चुका हूं, तो मैं सीधा बोल, सीधा यहां से चिल्लाऊंगा, भैया मुझे बता दो कोई कि ए प्राइम नंबर है या नहीं है, ठीक। तो यहां से मैं अपने फंक्शन को कॉल करूंगा, यहां से मेन से मैं अपने फंक्शन को कॉल करूंगा, कॉल करूंगा। और कॉल कैसे करते हैं, फंक्शन कॉल बहुत आसान है, बहुत ही आसान है। फंक्शन कॉल करने के लिए अगर मुझे प्राइम नंबर का फंक्शन कॉल करना है, ये वाला फंक्शन कॉल करना है, तो जो इसका नाम है वो मैं लिख दूंगा कि प्राइम, कि मैं ढूंढ रहा हूं कि मेरा नंबर प्राइम है या नहीं है। अब किस नंबर के लिए ढूंढ रहा हूं वो मैं यहां पे पास करूंगा। मैं ए के लिए ढूंढ रहा हूं तो ए मैंने यहां पे पास कर दिया। क्लियर है कि मुझे बताओ ए नंबर ए प्राइम है या नहीं है, ये सिंपल ये बोल रहा है। कितना छोटा सा कोड लिख दिया आप। अब वो वहां से लाके अपना आंसर यहां पे रख देगा सिंपली, जो भी आंसर उससे आएगा। ठीक है, हाँ भैया, तो यहां से मैंने सीधा कॉल कर दिया। अब ये ए क्या है, ये ए है सिंपल, यही ये ए इसको रिप्लेस कर देगा। ठीक है, जो ए की वैल्यू है एन के अंदर घुस जाएगी, बस वो ये कर रहा है। यहां पे इंट एन है, वहां पे ए है, तो ए ने क्या करा, ए को आपने एज आर्गुमेंट यहां पे पास करा तो एन के अंदर ए चला जाएगा। ठीक, क्योंकि ए इंटर टाइप का था इसलिए ये भी इंटर टाइप का ही होगा। अगर इस ए एन को ए की वैल्यू को होल्ड करना है, मान लो ए की जगह में सिक्स था, अगर एन को सिक्स को होल्ड करके रखना है तो एन किस टाइप का होना चाहिए, इंटर टाइप का। इसलिए आप इसको भी ए लिख सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक, ये ये मैंने करा तो I think ये समझ आ गया होगा क्यों क्यों मैं, मुझे एक ही पैरामीटर चाहिए था, एक ही पैरामीटर चाहिए। मैंने बोला प्राइम ऑफ ए, वहां से मुझे कुछ आंसर मिल गया होगा कि भाई ए प्राइम है या नहीं है, मुझे कहीं से आंसर मिल गया होगा। वहां से जीरो और वन में मुझे आंसर मिल गया होगा, क्योंकि वहां से वो रिटर्न करता है ना कि ए प्राइम है या नहीं है। यहां से ये या तो वन रिटर्न करेगा या जीरो रिटर्न करेगा, तो वो इसको देता है यहां पे और ये देता है इसको, आंसर लेके दे देगा जीरो वन की फॉर्म में। इस प्राइम ए की जगह में जीरो आ जाएगा या फिर वन आ जाएगा, इसको बता देगा। ठीक, तो मान लो इसकी जगह में कुछ भी आ रहा है तो मैं उसको स्टोर करके रख लेता हूं, या फिर डायरेक्ट मैं उसको प्रिंट भी करा सकता हूं, डायरेक्ट मैं उसको प्रिंट भी करा सकता हूं, सी आउट ऐसे करके, ऐसे प्राइम ए कॉल किया, जो भी आंसर आया, जीरो आया या वन आया, तो यहां पे सीधा प्रिंट हो जाएगा। सिंपल है, सिंपल है। उसके बाद मुझे क्या ढूंढना था, ए का फैक्टोरियल ढूंढना था। तो सिंपल सा वही फंक्शन का नाम लिख दो, फैक्टोरियल वाले का, फैक्टोरियल वाले का फंक्शन का नाम लिख दो, राइट, ठीक, लिख दिया। पैरामीटर मुझे किसका फैक्टोरियल ढूंढना है भैया, ए का, तो ए मैंने पास कर दिया। मैं बोला ए का फैक्टोरियल मुझे ढूंढ के दे दो, अपने फंक्शन को बोल रहा हूं भैया मुझे एक ए का फैक्टोरियल ढूंढ के दे दीजिए। एक नहीं आता भैया मेरा गला सूख रहा है, मुझे पानी पिला दीजिए। सेम ये भी गल है कि भैया मैं सूख रहा हूं, मेरा फैक्टोरियल लाके मुझे दे दीजिए, तो वही कर रहा है। तो इसको ए का फैक्टोरियल यहाँ पे आंसर में मिल जाएगा, तो जो भी आंसर आएगा वो यहाँ पे आ जाएगा और उसी को मैं प्रिंट करा दूंगा, इसकी जगह में आ जाएगा। मान लो यहाँ पे मैंने थ्री पास करा होगा, ठीक है, तो थ्री का फैक्टर का जो भी आंसर आएगा सिक्स, तो सिक्स फैक्टर की जगह सिक्स आ जाएगा और वही स्क्रीन में प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद मुझे क्या करना था, मुझे बी का ढूंढना था कि वो प्राइम है या नहीं है। तो सिंपल है, प्राइम प्राइम लिख दो, फंक्शन को कॉल कर दो, जो भी उस फंक्शन का नाम था, और यहाँ पे बी लिख दो।
ये बी उठ के सीधा एन के अंदर घुस जाएगा, सीधा एन के अंदर घुस जाएगा और आपको आपका आंसर मिल जाएगा। मुझे यहां पे फिर से कोड लिखने की जरूरत नहीं पड़ी, मैंने बस एक ही बार कोड लिखा है, एक बार फैक्टोरियल का लिखा, बार बार लिखने की जरूरत नहीं पड़ी। तो मुझे कितना छोटा पड़ गया, देखो सी आउट प्राइम बी का आंसर मिल गया, जो भी वो मुझे लाके देगा। सेम उसके बाद मुझे फैक्टोरियल ढूंढना था तो मैंने उसको भी कर दिया, ये लीजिए। फिर फिर किसका ढूंढना था, prime of B minus A, ये लीजिए आंसर लाके दे दिया। अब लास्ट में सी आउट क्या बोल रहा हूं, factorial of B minus A, इसका आंसर लाके मुझे दे दीजिए। इस टाइप से मैंने लिखा। अब देखो यार ये कोड रीडेबल है या नहीं है, भैया मैं एक बार ना मुझे ये समझा दीजिए, ये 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 क्या किया आपने, यहां पे तो आप दो नंबर पास कर रहे हो बी माइनस ए, मैंने कहा बी माइनस ए का जो भी आंसर आता है, ठीक है, मान लो ए इक्वल टू सिक्स था, बी इक्वल टू एट था, ठीक है, एट में से सिक्स गया, क्या आता है, क्या आता है भैया, टू आता है, तो यहां पे आ जाएगा ऑटोमेटिकली टू, तो टू पास होगा और वो सीधा किसके अंदर बैठ जाएगा, इसके अंदर बैठ जाएगा। तो जो भी नंबर मैं वहां से पास कर रहा हूं वो यहां पे बैठ जाएगा और उसका जो टाइप है वो ये है इंट, क्योंकि टू का टाइप भी क्या होता है इंट, तो इसलिए इसका टाइप भी इंट ही होना चाहिए। यहां तक क्लियर? हाँ भैया क्लियर। अब मैं अगर आपको बोलूं ये कोड देखो कितना प्यारा लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है भैया, वो वाला कोड कहां लिखेंगे? मैंने कहा वो मेन फंक्शन के बाहर आ जाएगा, मतलब इसके ऊपर मैंने प्राइम का लिखा होगा, उससे ऊपर मैंने फैक्टोरियल का लिखा होगा, ठीक, कोड यही है, इसके ऊपर प्राइम का कोड होगा, उसके ऊपर फैक्टोरियल का कोड होगा, या फिर पहले फैक्टोरियल लिख दो या फिर प्राइम और लास्ट में मेन, कैसे भी लिख सकते हो। अब आप देखो आपका कोड कितना प्यारा लग रहा है, कितना छोटा सा लग रहा है दिखने में। अगर आप वही कोड यहां पे अंदर लिखते कितनी घिचड़ बिचड़ हो जाती, क्या वो कोड रीडेबल होता है? अब कोई भी इंसान आता है फ्यूचर में मेरे कोड को रीड करने की कोशिश करता है, तो क्या वो रीड कर पाएगा, नहीं कर पाएगा? उसे पता चल जाएगा अच्छा ये बंदा प्राइम ढूंढ रहा है ए का, कि ए प्राइम है या नहीं है, ये फैक्टोरियल ढूंढ रहा है ए का, ए फैक्टोरियल है या नहीं है, ये बी को बी को ढूंढ रहा है प्राइम है या नहीं है, बी का फैक्टोरियल ढूंढना है, बी माइनस ए का ढूंढ रहा है कि वो प्राइम है या नहीं है, और बी माइनस ए का फैक्टोरियल ढूंढना है। तो उसको कितने छोटे में कोड को उसने अच्छे से पढ़ लिया। तो इससे मुझे क्या वो मिला कि जो मैंने आपको बोला था कि कोड की रीडेबिलिटी बढ़ जाती है, कितना अच्छा कोड मिल गया, वो रीड कर पा रहा कोड को। अब मान लो वो देख लेगा कि यार प्राइम वाला फंक्शन मैंने कॉल कर रखा है, अगर उसे प्राइम पढ़ के भी समझ नहीं आ रहा तो एक बार प्राइम का कोड देख लेगा वो, अच्छा इसमें हो क्या रहा है एक्चुअल में, अच्छा इसमें प्राइम नंबर ही ढूंढा जा रहा है, तो उसे क्लियर हो चुका है कि इससे मैं प्राइम नंबर ही ढूंढना चाहता है, उसने कोड को एक ही बार पढ़ा है। अब अगर यहाँ पे वो प्राइम नंबर को फिर से कॉल करता है, उसे पता है ये प्राइम नंबर ही ढूंढने वाला है, ये भी प्राइम नंबर ही ढूंढने वाला है, तो कोड मेरा एक क्या हो गया, रीडेबल हो गया, और क्या हो गया, रीयूजेबिलिटी बढ़ गई, मतलब सेम कोड को मैं बार बार यूज कर पा रहा हूं। मैंने जब ए का प्राइम ढूंढा था तब भी मैं सेम कोड ही यूज कर रहा था, एक ही बार लिखा है। फिर मैंने बी का प्राइम ढूंढने की कोशिश करी, ठीक है, सेम कोड यूज कर रहा हूं, फिर से यूज कर लिया। फिर तीसरी बार, ऐसी आप एक ही कोड को 100 500 जितनी बार यूज करना यूज कर सकते हो। बस आपको उसको वहां पे क्या करना है, फंक्शन को कॉल करना है। फंक्शन को मैंने आवाज लगा दी, वो मुझे आंसर लेके दे देगा, सिंपल। अब जो स्टेटमेंट हम यहां पे पास करते हैं इसको हम कहते हैं आर्ग्यूमेंट। इसको कहते हैं आर्ग्यूमेंट कि क्या आर्ग्यूमेंट मैं पास कर रहा हूं। ये भी आर्ग्यूमेंट कराया जाएगा, ये भी आर्ग्यूमेंट, ये भी आर्ग्यूमेंट, ये भी आर्ग्यूमेंट, ये भी आर्ग्यूमेंट। क्लियर है यहां तक? हाँ भैया यहां तक क्लियर है। तुम इससे बाद एक चीज देख लेते हैं कि मल्टीपल वाले कैसे आते हैं। मान लो आपको दो नंबर का सम निकालना है, अरे भैया इसके लिए क्या फंक्शन कॉल लगाना, मैंने कहा चल एक बार इसको फंक्शन कॉल से सॉल्व करने की कोशिश कर लेते हैं। ओके, इसको हम प्रॉपर तरीके से करेंगे। ओके, तो मान लो फंक्शन का नेम मैं सम लिख देता हूं, ठीक। अब अगर आप सम कर रहे हो तो आपको कितने नंबर की रिक्वायरमेंट होगी? भैया दो नंबर की रिक्वायरमेंट होगी अगर दो नंबर का सम कर रहा हूं, ठीक है। अब किस टाइप के नंबर को सम करना चाह रहे हो, इंटीजर, कैरेक्टर, कोई भी हो सकता है। तो भैया मैं इंटीजर टाइप के नंबर को सम करना चाहता हूं, तो मैंने कहा लो इंटीजर ए इंटीजर बी। तो मैंने यहां पे दो पैरामीटर पास किए क्योंकि इन दोनों का मुझे सम निकालना है, ए और बी का मुझे सम निकालना है, उनका टाइप है इंट इंट, ठीक। अब ये तो मैंने फंक्शन लिख रहा हूं, इसका रिटर्न टाइप क्या होगा, इन दोनों का सम करके क्या आंसर देगा वो, इंटीजर ही देगा। हाँ भैया, तो वही रिटर्न करूंगा। हाँ, तो यहां पे मैंने इंटीजर लिख दिया सिंपल सा, ठीक है। हाँ, तो मैं यहां पे लिख सकता हूं एक इंटीजर आंसर लिख देता हूं, आंसर में क्या करना है, ए प्लस बी, और रिटर्न कर दो अपने आंसर को। ये लो, जो भी इनका सम आएगा वो मैंने रिटर्न कर दिया, ठीक। अब ये कॉल कहां से होगा, ये इसको तो कहता हूं मैं फंक्शन डिक्लेयर, जो ऊपर वाली लाइन है ये होता है फंक्शन डिफाइन, कि फंक्शन क्या करने वाला है। ये तो आप डिक्लेयर कर रहे हो कि मैंने डिक्लेयर कर दिया, ये फंक्शन डिफाइन है कि फंक्शन के अंदर एक्चुअल में हो क्या रहा है, यहाँ पे सम हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, क्या हो रहा है, ठीक। अब मैं आ जाता हूं मेन फंक्शन, ऐसे आपका दिखेगा मेन फंक्शन, इंटीजर मेन, ये ऊपर आएगा, ठीक। ये मेन फंक्शन आपका आ गया। आपको दो नंबर का सम करना था, मान लो वो आपके कुछ भी हो सकते हैं, एम कॉमा एन हो सकते हैं, ऐसे करके हो गए। मैं कह रहा हूं दोनों नंबर को इनपुट में ले लो, ले लिया। हाँ, अब मुझे इन दोनों का सम निकालना है, क्या निकालना है, सम। तो मैं सिंपल सा सम वाले फंक्शन को कॉल कर दूंगा। तो कॉल करने के लिए क्या करना पड़ता है, सम, ठीक है, एम और एन का सम निकालना है, एम कॉमा एन, इन दोनों का सम लाके मुझे दे दो और इसी को मैं प्रिंट कर दूंगा।
देखो कितने आसानी से तुम्हारा कोड लिख दिया, कितने आसानी से। अब अगर फ्यूचर में अगर आपको यूजर बोले कि मैं तुझे दो नंबर और दे रहा हूं, दो नंबर और दे रहा हूं एम एन, अब बोला ओ और पी का भी सम करके बता दो मुझे, ओ और पी का भी। मैंने कहा बहुत सिंपल है भैया, ओ और पी का भी चाहिए तो लो भाई सी आउट सम फंक्शन को कॉल कर दो, ये फंक्शन कॉल होता है, ठीक। ये लो, क्या करना है, ओ और पी का, ओ और पी को पास कर दो, बस यही करना है। यहां पे उसका आंसर आ जाएगा, यहां पे इसका आंसर आ जाएगा, सिंपल है। अब मान लो यूजर था, यूजर ने चार इनपुट दे दिया आपको ऐसे करके टू थ्री फोर फाइव, ये एम, ये एन, ये ओ और ये पी। दे सकता है यूजर? हाँ भैया दे सकता है। एम और एन यहां पे आया मैं, ठीक है, यहां पे टू यहां पे थ्री पास हुआ, तो ए के अंदर गया मेरा टू, बी के अंदर गया मेरा थ्री, ठीक। यहां पे आया टू प्लस थ्री कितना होता है फाइव, वो आंसर के अंदर स्टोर हो गया, तो रिटर्न फाइव, फाइव को रिटर्न कर दो, तो यहां पे इसकी जगह में फाइव लिखा हुआ आ जाएगा और फाइव आउटपुट में आ जाएगा। उसके बाद मैंने कॉल किया इसको फोर और फाइव, मैंने कहा फोर और फाइव को करो, तो ए के अंदर आ जाएगा फोर, इसके अंदर आ जाएगा फाइव, ठीक। हाँ मैंने कहा फोर प्लस फाइव कितना होता है नाइन, तो रिटर्न आंसर नाइन आपको रिटर्न हो गया, इसकी जगह में नाइन प्रिंट हो जाएगा। ऐसे करके मेरा कोड चला। आई थिंक इस वाले कोड से आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि कैसे ये हो रहे। तो ये पैरामीटर वन, पैरामीटर टू, इसको हम पैरामीटर कहते हैं, ये कितने भी हो सकते हैं। अगर आपको बोले तीन नंबर का सम निकालो, तो यहां पे मुझे पता है इंटीजर ए, इंटीजर बी और इंटीजर सी करके मुझे लिखना पड़ेगा। यहां तक क्लियर? हाँ भैया क्लियर। अब अब आते हैं हम अपने इस वाले, इसको हम कैसे डिबग कर रहे मान लो ए इक्वल टू सिक्स है, बी इक्वल टू एट आपको इनपुट में मिल रखा है। यहां पे उसने कॉल किया कि सिक्स क्या प्राइम है या नहीं है, तो मैंने कॉल किया, मैं यहां पे आया तो एन की जगह में सिक्स आ जाएगा, ठीक। एन की जगह में क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। मैं अंदर आया, मैंने कहा क्या सिक्स लेस देन टू है, उसने कहा नहीं है, तो मैं यहां पे आ गया। उसने पहले आई को इनिशियलाइज किया टू से, उसने कहा टू लेस देन सिक्स है, उसने कहा है। क्या six mod two equal to equal to zero होता है, उसने कहा जी होता है। तो उसने बोला रिटर्न जीरो कर दो, जीरो को आंसर में दे दो कि ये प्राइम नहीं है। तो जीरो यहां पे आया और उसने उस वैल्यू को कहां पे डाला, यहां पे, इसकी जगह में जीरो आ गया पूरा, और वही जीरो मेरा प्रिंट हो जाएगा। सिंपल है, सिंपल है। फिर मैं यहां पे आया कि ए का फैक्टोरियल ढूंढना है, फैक्ट ऑफ सिक्स, फिर से कॉल किया, मैं यहां पे पूछा एन की जगह में क्या आ गया, सिक्स आ गया। मैं यहां पे आया, आंसर इक्वल टू वन है, एन इक्वल टू क्या है, सिक्स है, आंसर इक्वल टू क्या है, वन है, ठीक। वन से लेके एन तक को सबको किसके साथ मल्टीप्लाई करो, इसके साथ, ठीक। तो पहले क्या हुआ, One into one I equal to one था, फिर आई की वैल्यू टू हुई तो फिर टू मल्टीप्लाई हो गया, फिर थ्री हुई फिर थ्री मल्टीप्लाई, फिर फोर, फिर फाइव, फिर सिक्स, तो यहां तक सारे नंबर मल्टीप्लाई हुए, तो ये आया सेवन ट्वेंटी। जैसे लूप ब्रेक हुआ उसने सेवन ट्वेंटी रिटर्न करा और मैं यहां पहुंच के मैंने प्रिंट करा दिया अपने सेवन ट्वेंटी, ऐसे करके। अब सेम कहानी उसके लिए भी होगी, ए बी इक्वल टू एट यहां पे आ जाएगा, प्राइम ऑफ एट पता करो, सेम कहानी वो ढूंढ के देगा मुझे आंसर। तो ऐसे ही करके मैंने अपने फंक्शन को यूज किया। तो आई थिंक आपको फंक्शन के यूज केसेस समझ आए होंगे कि ये दिखने में अच्छे लगते हैं, ठीक। मुझे बार बार एक ही फंक्शन को बार बार नहीं लिखना पड़ेगा, प्राइम का कोड मैं बार बार ना लिखूं, एक ही बार लिखूं, उसे बार बार यूज करें। अभी जब हम रिकर्सन वगैरह पढ़ेंगे वहां पे आपको इसकी रीयूजेबिलिटी बहुत हद तक समझ आएगी। अभी तक जो हमने ये रीयूजेबिलिटी इसका लिखा है, अभी हमें थोड़े बहुत समझ आ चुका है कि बार बार कोड को नहीं लिखना पड़ता है, एक बार लिखना पड़ता है। लेकिन जब हम रिकर्सन पढ़ेंगे वहां पे आपको लगेगा अरे यार बेस्ट है फंक्शन। अभी आपको लूप बहुत मस्त लग रहा होगा, बहुत आरामदायक लग रहा होगा, पर फ्यूचर में जब हम रिकर्सन वगैरह के कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे वहां पे आपको फंक्शन ज्यादा कंफर्टेबल लगने वाले हैं। जी हाँ, तो अब चलते हैं इसके कोड पार्ट में, उसको समझते हैं, डिबग करते हैं। चलिए अब हम सबसे पहले अपना कोड देखते हैं जिसमें हम सम कर रहे हैं दो नंबर का। पहले हम इजी वाला देखते हैं, फिर उसके बाद हार्ड हार्ड की ओर जाते रहेंगे। तो भैया इसको लिखना कैसे, मैंने कहा पहले यूजर से हम इनपुट ले लेंगे, ठीक है। मान लो वो दो नंबर दे रहा है, इंटीजर ए और बी, तो यूजर दे देगा सी इन ए और बी, मुझे इनपुट में दे देगा। उसके बाद मुझे क्या करना है, उसके बाद मुझे सम निकालना है दोनों नंबर का। तो मैं यहां से फंक्शन कॉल लगाऊंगा, फंक्शन कॉल, ठीक। कौन सा फंक्शन, मान लो सम नाम का कोई फंक्शन मैं बनाऊंगा, ये मैंने उसका है, और उसमें अपनी आर्गुमेंट ए और बी को पास कर दूंगा कि मुझे इसका सम लेके बता दीजिए, ठीक। अब जो भी वो ये आंसर देगा उसको मैं प्रिंट करा दूंगा इस टाइप से। अभी देखो इसके नीचे रेड लाइन आ रही है, अगर आप देख पा रहे हो तो ये कह रहा है कि आइडेंटिफायर सम इज अनडिफाइंड, मतलब अभी उस पहचाना नहीं कि सम क्या है। अब मैं उसको मेन फंक्शन के बाहर क्या बनाऊंगा, फंक्शन को डिक्लेयर करूंगा बाहर, एक बार मैंने कोड लिखूंगा। अब कैसे उसको लिखना है, सबसे पहले उसका रिटर्न टाइप, तो मुझे पता है उसका रिटर्न टाइप इंट होने वाला है। फिर सम, फिर मैं यहां पे लिख दूंगा क्या, इंटीजर, कुछ भी लिख सकता हूं, कोई भी नाम उसको दे सकता हूं, इंटीजर एम, इंटीजर एन, मैंने नाम दे दिया। ये मैं अंदर आ गया। अब मैं एक वेरिएबल ले लेता हूं जिसमें इन दोनों का सम मैं स्टोर करा दूंगा। तो इंटीजर आंसर इक्वल टू क्या लिख दूंगा, एम प्लस एन। तो इसी को मुझे रिटर्न करना है, तो रिटर्न लिख दूंगा और आंसर को रिटर्न कर दूंगा। तो ये जो रिटर्न आंसर आपको दिख रहा है, ठीक है, ये किस टाइप का, इंट टाइप का, इसलिए यहाँ पे इंट आया। तो जो भी उनका सम होगा वो सीधा यहां पे आ जाएगा, ठीक। तो इसको बोलता हूं मैं क्या, फंक्शन डिक्लेयर करना, ओके भैया। और ये जो अंदर आपको दिख रहा है नहीं, ये सब कुछ जितनी भी लाइन मैंने यहां से यहां तक लिखी है, ये इसको कहते हैं फंक्शन डिफाइन करना, फंक्शन डिफाइन करना। ये लीजिए, तो मैंने फंक्शन डिक्लेयर कर दिया, डिफाइन कर दिया और फंक्शन कॉल ये रहा। ये यहां से आवाज लगाएगा कि भाई ए और बी का सम निकाल के मुझे बता दीजिए, तो वो इसको कॉल करेगा और यहाँ पे उनकी वैल्यू को पुट कर देगा, फिर इन दोनों का सम करेगा और आंसर को रिटर्न कर देगा। जो भी आंसर रिटर्न करेगा वो यहाँ पे आ जाएगा ऑटोमेटिकली और उसके बाद वो प्रिंट हो जाएगा। तो एक बार इसको रन करके देख लेते हैं। तो एक बार इसको हटा देते हैं अपने कोड को और इसको रन कर लेते हैं। तो मैंने देखा यहाँ पे पहला नंबर थ्री डाल रहा हूं, अगला फोर डाल रहा हूं, एंटर मारूंगा तो मुझे मेरा आउटपुट सेवन मिल गया। भैया थोड़ा बेटर वे में तो मैं कह, कहता हूं C out enter two number, enter two number, ठीक। अब शायद है कुछ अच्छा अच्छा दिखेगा, ठीक। इसके नीचे लिख देता हूं सी आउट एंड एल ताकि आपको अच्छे से समझ आए। इसको एक बार हटा देते हैं, अब इसको रन कर लेते हैं। ये कह रहा है एंटर टू नंबर, मान लो मैंने एट और एटीन इन दोनों का मुझे सम निकालना है। मैंने जैसे ही एंटर मारा मुझे मेरा आंसर मिल गया ट्वेंटी सिक्स। तो वो कैसा आया, पहले ए के अंदर एट गया है, बी के अंदर एटीन गया है। यहाँ पे वो आया तो यहाँ पे उसने सम नाम के फंक्शन को कॉल किया जिसमें उसने बोला कि एट और एटीन का मुझे सम लाकर बता दो। तो उसने यहाँ से फंक्शन को कॉल लगाया है, तो यहाँ पे उसने इसको ढूंढा तो m की जगह में आ गया मेरा एट, n की जगह में आ गया मेरा एटीन, ठीक। उसके बाद उसने जब m प्लस एन किया, एट प्लस एटीन किया, उसका आंसर आया ट्वेंटी सिक्स और उसने उस ट्वेंटी सिक्स को यहां से रिटर्न कर दिया, ठीक। जब ये रिटर्न करता है मतलब इस आंसर को वापस कर दो, भेज दो, उसको बता दो कि ये आपका आंसर आया। तो यहाँ पे मुझे बताना पड़ता है कि किस टाइप का आंसर मुझे अंदर से मिल रहा है, ये यहाँ पे मुझे बताना पड़ता है, ये जो आपका रिटर्न टाइप जिसको हम कह रहे थे। उसके बाद वो उठ के सीधा यहाँ पे आ जाता है और मुझे मेरा आंसर मिल जाता है ट्वेंटी सिक्स, बहुत ही इजीली। आई थिंक ये आपको अच्छे से समझ आया होगा। तो भैया क्या ये हमेशा मुझे लिखना पड़ेगा? मैंने कहा हमेशा ही, जब भी आप रिटर्न यहां से ले रहे हैं, जिस टाइप का आप रिटर्न ले रहे हो, ठीक है, जो आपकी मांग है उसको हिसाब से आपको यहाँ पे रिटर्न टाइप को लिखना पड़ेगा। अब अगर इसी में मुझे कह देता कि भाई मुझे मल्टीप्लीकेशन करना है, मुझे क्या करना है, मल्टीप्लीकेशन ए और बी का चाहिए, तो मैंने कहा वो भी मैं कर दूंगा, सी आउट, ठीक है, और ऐसे करके मल्टीप्लीकेशन ए कॉमा बी, ये। अब मल्टीप्लीकेशन नाम का मैंने कुछ बनाया नहीं है, ठीक है, कोई भी फंक्शन अभी तक डिक्लेयर नहीं किया है, तो मैं यहां पे जाऊंगा एक मल्टीप्लीकेशन नाम का फंक्शन बना दूंगा ऐसे करके, ठीक। मुझे ए और बी का मल्टीप्लीकेशन करना है तो भैया यहां पे ले लूंगा एम और इंटीजर एन, ठीक। ये एम और एन क्या है, जो भी ए की वैल्यू है एम के अंदर जाएगी। ए किस टाइप का था, इंटर टाइप का, इसलिए ये भी इंटर टाइप का है। बी की जो भी वैल्यू है वो एन के अंदर जाएगी, और बी किस टाइप का था, इंटीजर, तो ये भी इंटीजर टाइप का, इस टाइप से। अब मुझे पता है कि मैं इंटीजर क्या लिख सकता हूं, answer equal to M into N ऐसे, और रिटर्न कर दूंगा उसी को, रिटर्न आंसर।
ये रिटर्न टाइप इंट क्यों है? क्योंकि वो इंटीजर टाइप का आंसर एक्सपेक्ट कर रहा है। अगर अब मैं इसको रन करता हूं तो देखिए हमारा आंसर क्या आता है। मान लो मैंने थ्री डाला और सेवन डाला तो मेरा आंसर आया थ्री प्लस सेवन टेन। पहले ये वाला फंक्शन कॉल हुआ तो उसने टेन प्रिंट कराया, फिर एंडल आया तो नेक्स्ट लाइन पर आ गया, फिर मैंने मल्टीप्लाई किया उनको थ्री सेवन ट्वेंटी वन तो ट्वेंटी वन प्रिंट हो गया। इस टाइप से हमने चीजों को करवाया है। तो भैया ये तो इंट टाइप का हो गया, ओके। क्या और टाइप के भी होते हैं? मैंने कहा होते हैं, आप इसमें बुलियन भी ले सकते हैं, ठीक, आपकी मर्जी। एक और होता है इसमें रिटर्न टाइप जिसमें हम लिखते हैं वॉइड। वॉइड का मतलब ये होता है कि मैं जो भी फंक्शन बना रहा हूं, ठीक है, मैं अंदर से कुछ भी नहीं चाहता। मान लो आप एक, आप एक काम कर रहे हो, आपको प्रिंट कराना है हेलो Coder Army फंक्शन की हेल्प से, आपको वो प्रिंट कराना है स्क्रीन पे, और उसने बोला फंक्शन की हेल्प से आपको वो एग्जीक्यूट करवा के देना है, ठीक। तो मैं एक फंक्शन बना लेता हूं, ठीक है, जिससे मैं फंक्शन कॉल करूंगा। मान लो इसके बाद मुझे वो कराना है, तो मान लो मैं फंक्शन कॉल कर रहा हूं ऐसे फन, ठीक है, फंक्शन जो प्रिंट कराएगा, नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, ठीक। यहां पे मैंने कोई भी ये आर्ग्यूमेंट पास नहीं करी, इनको मैं क्या कहता हूं, आर्ग्यूमेंट कहता हूं, ये आर्ग्यूमेंट हो गई, ठीक। अब मैंने जब फंक्शन वाला कॉल किया, ठीक, ये फंक्शन वाला मुझे सिर्फ प्रिंट कराना है, तो यहां पे मैं आया, यहां पे मैं कह रहा हूं वॉइड, क्योंकि उसे कुछ भी रिटर्न में नहीं चाहिए। कुछ बच्चों को कंफ्यूजन लग रहा होगा, मैंने कहा मैं यहां पे आया, अभी देखिए C out hello coder army ऐसे करके मैंने कर दिया, ठीक। और मैं यहां से कुछ भी रिटर्न नहीं करवाना चाहता। जब मैं कुछ रिटर्न ही नहीं करवा रहा हूं तो मैं, मुझे इसके आगे सी आउट लिख के भी कुछ फायदा नहीं है, कुछ फायदा है नहीं। क्यों? क्योंकि यहां से मुझे कुछ भी आंसर नहीं मिल रहा है, क्योंकि यहां पे मेरा काम था सिर्फ हेलो Coder Army को प्रिंट करवाना, ठीक है। ये कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि यहां से इसे कोई आंसर मिले इंटीजर टाइप का या बुलियन टाइप का या किसी भी टाइप का। तो जब वो किसी भी टाइप का आंसर को एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा वहां से, ठीक है, कि यहां से मुझे कुछ भी रिटर्न में नहीं चाहिए, तो वहां पे हम लगाते हैं वॉइड, मतलब वॉइड मतलब कि मुझे कुछ नहीं चाहिए आपसे, ठीक। जब कुछ नहीं चाहिए तो मैं यहां पे प्रिंट भी नहीं करवाना चाहता, ठीक है। वहां से वॉइड आएगा, वहां से कुछ आ ही नहीं रहा है, ठीक। अब अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करके दिखाऊं आपको, तो मान लो मैंने दो नंबर डाले टू और थ्री, मैं एंटर करा तो five six, two plus three five होता है, फिर सिक्स आता है, फिर हेलो Coder Army प्रिंट हो गया। तो ये एक साथ क्यों प्रिंट हुआ है? तो भैया ये इसलिए हुआ है कि मैंने यहाँ पे एंडल नहीं लगाया। अब, अब मैं इसका रन करूं तो मान लो थ्री और सेवन, तो मेरे पास बिल्कुल सही आंसर आया टेन, ट्वेंटी वन और hello coder army. I think ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर होगा। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। अब देखो, अब जो मैंने यहाँ पे ये सम वाला बनाया, ठीक, जरूरी नहीं मुझे इसको यहीं पे करना है, मैं कह रहा हूं इसको मैं ऐसे हटा भी सकता हूं, ठीक, मैं इसको बाहर पे लिख सकता हूं ऐसे सम ए कॉमा बी। ठीक, तो सम ए कॉमा बी जब भी कॉल होगा तो जो भी उसका सम आएगा वो यहां पे आ जाएगा इसकी जगह पे। ठीक, इसकी जगह पे आएगा तो उसको स्टोर करने के लिए कोई तो रखना पड़ेगा, तो मैंने बोल दिया integer answer equal to sum. जो भी इसका आंसर आएगा सम ए कॉमा बी का, उसको स्टोर करा दो आंसर के अंदर। ठीक है, सम ए कॉमा बी किस टाइप का आंसर देने वाला मुझे, इंट टाइप का, तो इसलिए आंसर भी इंट टाइप का ही है। और फिर आप इसको सी आउट आंसर ऐसे भी प्रिंट कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, आपकी मर्जी है। तो टू नाइन, ये देखो, तो पहले मैंने यहाँ पे फंक्शन कॉल लगाया, टू और नाइन का जो भी सम आया हुआ इलेवन, वो इलेवन आंसर के अंदर स्टोर हुआ और उस आंसर को मैंने प्रिंट करवा दिया। आप ऐसे भी कर सकते हैं, कोई भी तरीका हो आप उससे एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। बहुत सारे बच्चों को शायद कंफ्यूजन हो सकता है ये रिटर्न टाइप में, रिटर्न टाइप में कब इंट लिखना है, कब वॉइड लिखना है, कब बुलियन लिखना है। तो ये चीजें हैं, ये धीरे धीरे टाइम के साथ आपको और ज्यादा क्लियरिटी दे देंगी। ठीक, ज्यादा सोचना नहीं है अभी, ज्यादा वो नहीं लेना। इनिशियली जो बच्चे बिगनर हैं, अभी आप बस ये सोचिए कि जो भी ये कर रहा है इसको यहां से क्या आंसर चाहिए। ठीक, अगर ये चाह रहा है कि यहां से इसको कोई आंसर चाहिए और वो किस टाइप का है, उसने देखा इंटर टाइप का है, इन दोनों का सम चाहिए था ना मुझे एम एन का, तो मुझे उसको रिटर्न कराना था, इसलिए मैंने यहाँ पे इंटर टाइप का लिखा। आप यहाँ पे ये भी कर सकते थे, अगर मैं इसको थोड़ा मॉडिफाई करूं, मेरा अल्टीमेट गोल क्या था, प्रिंट ही कराना था मुझे आंसर को, तो मैं यहां पे भी उसको प्रिंट करवा सकता हूं ऐसे ऐसे। और जब मैंने यहां पे प्रिंट करवा दिया तो उसके बाद मुझे रिटर्न करने की कुछ भी जरूरत नहीं है। जब मुझे रिटर्न ही नहीं करना तो यहां पे मैं वॉइड लिख सकता हूं। और जब मैंने यहां पे वॉइड लिख दिया तो भैया ये इंट आंसर का गेम खत्म और सी आउट आंसर का भी गेम खत्म। ठीक है, क्योंकि अल्टीमेट गोल क्या था मेरा, मुझे नंबर को सम को प्रिंट करवाना था। तो जब सम के नंबर को प्रिंट करवाना था तो मैंने यहां से सम ए कॉमा बी को कॉल करवाया। ठीक, वो यहां पे कॉल हुआ, वहां पे उसने बोला एम एन का मुझे सम निकालना है, तो आंसर के अंदर आ गया एम प्लस एन, और सी आउट में मैंने यहीं पे प्रिंट करवा दिया जो मेरा अल्टीमेट गोल था। जब मैंने प्रिंट करवा दिया, मेरा अल्टीमेट गोल प्रिंट ही कराना था, तो उसके बाद मैंने यहां से कुछ भी रिटर्न नहीं करवाया। तो अगर अब मैं इसको रन करूं तो अभी भी बिल्कुल सही काम करेगा। एट सिक्सटीन, तो एट प्लस सिक्सटीन होता है हमारा ट्वेंटी फोर, फिर वे वन ट्वेंटी एट, फिर हेलो CoderArmy. भैया ये दो बार स्पेस क्यों आया, ये एक्स्ट्रा स्पेस क्यों है? मैंने कहा एक, एक स्पेस ये एंडल मैंने यहाँ पे लगाया था और एक साइड यहाँ पे भी ये लगा हुआ है। ठीक, अगर इस वाले को हटा दूं तो अब बिल्कुल सही चलेगा जैसे मुझे चाहिए था रिजल्ट। तो टू सिक्स, तो टू और सिक्स एट होता है, टू इंटू सिक्स ट्वेल्व होता है, और यहाँ पे लास्ट में हेलो CoderArmy प्रिंट हो गया। तो हमने देखा हम व्हाइट को कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। अगर मैं चाह रहा हूं कि आंसर से मैं बाहर निकालूं और उसे बाहर जाके कहीं यूज करने वाला हूं, तो वहां पे मैं इंट वगैरह हर चीज लगा सकता हूं। ठीक, पर मैं चाह रहा हूं कि यार जब मुझे प्रिंट ही कराना है, ठीक, जो भी इसका आंसर है उसके बाद मैं यहां नीचे कहीं उसे यूज नहीं कर रहा, तो मैं यहाँ पे व्हाइट लगा देता हूं, सिंपल सा। I think ये वाला कॉन्सेप्ट अब आपको क्लियर होगा।
अब हम देखते हैं जो इससे पहले हम देख रहे थे प्राइम नंबर वाला कोड अपना, तो उसको कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। तो देखो इसको पहले हटा देते हैं और इसको भी हटा देते हैं, ठीक। इससे पहले हमने क्वेश्चन देखा था कि मुझे दो नंबर गिवन है और मुझे क्या करना है, इंटीजर ए और बी दो नंबर मुझे गिवन है और मुझे उसमें क्या क्या करना था, पहले नंबर का प्राइम नंबर ढूंढना था, फिर उसका फैक्टोरियल, फिर सेकंड नंबर का प्राइम, फिर उसका फैक्टोरियल, फिर उनका जो भी सब्ट्रैक्ट करके नंबर जो आ रहा है क्या वो प्राइम है या नहीं है, फिर लास्ट में वो नंबर फैक्टोरियल है या नहीं है, ठीक। तो मैं यहां पे लिख देता हूं मेरा गोल क्या है, ठीक है, ए ए इज प्राइम और नॉट, ये मैं कर रहा हूं, ठीक। ए का फैक्टोरियल ये ढूंढ रहा हूं, हाँ भैया। उसके बाद बी इज प्राइम और नॉट, यही मैं पूछ रहा हूं कि बी प्राइम है या नहीं है, ठीक। उसके बाद बी का फैक्टोरियल यही ढूंढ रहा हूं अपने क्वेश्चन में, हाँ भैया। लास्ट में बी माइनस ए का इज प्राइम और नॉट, ठीक, हाँ भैया। और बी माइनस ए का फैक्टोरियल, ये चार पांच काम है मुझे यहां पे कंप्लीट करने, ये मैंने देख लिया। अब ये कैसे होंगे, सबसे पहले मुझे इनपुट लेना पड़ेगा, ठीक, सी इन ए और बी, ये मैंने कर दिया। तो उससे पहले सी आउट स्टेटमेंट दे देते हैं ताकि थोड़ा अच्छा कोड दिखे। एंटर द नंबर, यूजर को मैंने बोल दिया नंबर एंटर करो दोनों, ये यूजर यहां पे इनपुट में दे देगा। अब मुझे क्या करना है कि मैंने देखा यहाँ पे ए इज प्राइम और नॉट, फिर बी के लिए भी सेम काम, इस यहाँ पे भी सेम काम, ठीक। तो मैं क्या कह रहा हूं, प्राइम का जब मुझे प्राइम नंबर का कोड लिखना ही है तो उसको बाहर लिख दूं ताकि उसको मैं बार बार यूज कर पाऊं। मैं यहाँ पे एक फंक्शन यूज कर लेता हूं, वरना यहाँ पे अगर मैं फॉर लूप लगा के एक बार यहाँ पे करूं, एक बार यहाँ पे करूं बी के सामने, एक बार बी माइनस ए के सामने, तो मेरा कोड बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा, हो जाएगा ना लंबा, ठीक। तो मैंने बोला उससे बढ़िया मैं उसको बाहर लिख देता हूं, ठीक। तो मैं अगर बाहर उसको लिखता हूं तो भैया क्या करना है, प्राइम नंबर का, ठीक है, इंटीजर एन, जो भी नंबर आपको चाहिए, और इसको जो भी आंसर चाहिए कि वो प्राइम है या नहीं है, तो उसको मैं बुलियन, ऐसा बुलियन कंसीडर कर सकता हूं, ठीक। ये मैं यहां पे आ गया। अब प्राइम नंबर का कोड क्या होता है कि if n is less than क्या हो टू से, ठीक, तो रिटर्न जीरो, वो प्राइम नहीं है, जीरो मतलब वो प्राइम नहीं है। बाकियों के लिए कि for i equal to integer i equal to कहां से, टू से लेके i less than n i plus plus, यही करूंगा, हाँ भैया यही करता हूं। If n mod i equal to equal to zero आ जाता है तो भाई वो क्या है, वो प्राइम नहीं है, नहीं है तो रिटर्न जीरो कर दो, वरना वो खुद से खुद आगे बढ़ता रहेगा। जब मैंने सब पे चेक कर लिया टू से लेकर एन माइनस वन तक, कोई भी नंबर उससे डिवाइड नहीं कर रहा है, तो मतलब जब मैं लूप तोड़ के बाहर आया तो मतलब वो नंबर प्राइम ही था। जब वो नंबर प्राइम था तो मैं यहां पे रिटर्न वन कर दे रहा हूं। ये अब आपको समझ आएगा यहाँ पे मैंने इसका ये रिटर्न टाइप क्यों बुलियन लिखा, क्योंकि जो भी आंसर इसको यहां से मिलेगा या तो जीरो मिलेगा या तो वन मिलेगा। आप इसको इंट भी कर सकते हैं, आप इस बुलियन को इंट भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, ठीक। लेकिन इंट करके क्यों मुझे एक्स्ट्रा मेमोरी देनी, इससे बढ़िया बुलियन ले लो, है ना। तो ये मैंने लिख दिया बुलियन का प्राइम का प्रोग्राम। अब अगर मुझे उसको कॉल करना है, ठीक, तो मुझे पता है मैं कॉल सिंपली ऐसे कर सकता हूं, प्राइम, ठीक, यहां पे मुझे नंबर को भेजना पड़ेगा। पहले मुझे ए का करना है तो मैं बोलूंगा ए प्राइम है या नहीं है मुझे बता दो। वो वहां से जो भी आंसर लेगा जीरो वन वो मैं प्रिंट करा दूंगा, खत्म। अब अगला क्वेश्चन, क्या ए का फैक्टोरियल क्या होगा, ए का फैक्टोरियल क्या होगा? तो मैं बोल देता हूं एक फंक्शन में कॉल करूंगा फैक्टोरियल नाम का, उसमें ए को पास करूंगा। तो फैक्टोरियल वाला भी हम बना देते हैं। अब देखो किसी भी नंबर का अगर आपको फैक्टोरियल चाहिए, ठीक, आप कुछ एक्सपेक्ट कर रहे होगे उससे कि भाई ये आंसर वो ला के मुझे देगा, वही मैं यहां पे कर रहा हूं। किस टाइप का आंसर देगा, इंटर टाइप का, फैक्ट, ये मैंने भेज दिया, इंटीजर एन। अब मैं अंदर आ गया। फैक्टोरियल हम कैसे निकालते हैं, एक मैं आंसर ले लूंगा वेरिएबल वन, ठीक। अब मुझे क्या करना है, i इक्वल टू वन से i less than equal to n i plus plus, यही करना पड़ेगा, ठीक। और answer equal to answer into i, ये मैंने कर दिया। जब मैंने ये सब कर दिया तो लास्ट में रिटर्न आंसर कर दीजिए, ये आपका यहाँ पे यहीं पे खत्म हो गया। ये भी क्लियर? हाँ भैया ये भी क्लियर। अब जब ये क्लियर हो गया आपको कि ये आंसर यहां से उसको मिलेगा, तो भाई जो भी फैक्टोरियल का आंसर होगा वो मैं यहीं पे प्रिंट करवा दूंगा, सिंपल सा, ठीक। अब एक काम और कर लेते हैं, इसको नेक्स्ट लाइन में ले जाने के लिए एंडल कर लेते हैं, ठीक, ताकि आउटपुट मेरे सही से प्रिंट हो। ये लीजिए, ये लीजिए। अब मुझे पूछा कि बी प्राइम है या नहीं है, सेम काम। अब मुझे पता है मैं एक बार कोड लिख चुका हूं, तो मैं सिंपल सा प्राइम बी भेज दूंगा, ठीक, प्राइम बी, तो मुझे पता है मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा simply, C out prime B. ये लीजिए, मुझे बार बार कोड नहीं लिखना पड़ रहा, ये लीजिए, ठीक। अब अगर मुझे पूछे उसका फैक्टोरियल ढूंढो, किसका, बी का, बी का फैक्टोरियल सिंपल ऐसे, इसके जगह मैं बी को भेज दूंगा। अब b minus a is prime और नॉट, इसका पता करना है, तो इसी को कॉपी कर लो और अंदर क्या पास कर दो, बी माइनस ए, बस बी माइनस ए। फिर बी माइनस ए का फैक्टोरियल अगर मुझे ढूंढना है, फिर से वही जो मैं पहले करता हुआ आ रहा था, तो मेरा कोड कितना क्लीन दिख रहा है मुझे, अगर मैं आपसे पूछूं, बहुत ज्यादा क्लीन दिख रहा है। तो आपने ये सारे ऑपरेशन इसमें अप्लाई कर दिया, ठीक। मुझे बार बार कोड नहीं लिखना पड़ रहा, सिर्फ एक फंक्शन कॉल लगा दो और वो बता देगा कि भाई वो प्राइम है या नहीं है, और ये फैक्टोरियल वाला भी सेम चीज करके आपको दे देगा, ठीक। अब इसको एग्जीक्यूट करवाते हैं, इसको हटा देते हैं अपनी स्क्रीन से, इसको रन करवाते हैं। ओके, इसने पहले तो एरर मारी है, इसे नहीं पता आई क्या है यहाँ पे, पहले मैं यहां पे आता हूं। अच्छा, इसने देखा आई डिक्लेयर नहीं किया, integer i equal to one से लेके i less than equal to n i plus plus, okay.
अब मैं अगर इसे रन करूं, अभी बिल्कुल सही रन हुआ है। मैं दो नंबर भेज देता हूं, कौन कौन से भेजूं, एक फोर भेज देता हूं, एक एट भेज देता हूं। तो मेरा आउटपुट में क्या क्या आंसर मैं एक्सपेक्ट करूंगा वो देखते हैं। तो भाई पहला क्या फोर प्राइम है, तो उसने आंसर दे दिया जीरो, बिल्कुल सही बात है। फिर उसने बोला फोर का फैक्टोरियल कितना होता है, ट्वेंटी फोर आ गया। फिर क्या एट प्राइम है, उसने कह दिया जीरो, उसने कहा factorial of eight, four zero three two zero, answer आ गया। फिर उसने कहा b minus a, eight minus four four, क्या फोर आपका प्राइम होता नहीं होता, तो आंसर जीरो आ गया। फिर उसने fact b minus a, eight minus four मतलब फोर का फैक्टोरियल, तो ट्वेंटी फोर मेरा आंसर आसानी से आ गया। अब ये तो हमें आ गई बात समझ में, ठीक, ये बात मुझे समझ में आ गई। अब क्या हो, मान लो एक चीज होती है इसमें scope of variable. Scope of variable, scope of variable क्या होता है, ये जो ए है, ये ए है और ये जो बी है, ठीक, ये ए डायरेक्ट यहां एक्सेस नहीं हो सकता, डायरेक्ट एक्सेस इस वाले ब्लॉक में नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता भैया, क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि मैं बोल रहा हूं इस ए की जो स्कोप है ये सिर्फ यहीं पे है, इसी वाले ब्लॉक के हिस्सा है, इस वाले ब्लॉक को नहीं पता ए क्या है। इसलिए जब भी हम फंक्शन कॉल लगाते हैं तो हम आर्ग्यूमेंट्स को पास करते हैं कि भैया इस ए का मुझे आंसर बता दो, ठीक। तो ये ए जब पास होता है तो वो इसके अंदर चला जाता है एन के अंदर, उसे पता है एन क्या है तो एन यहां पे वो कर देता है उस प्रॉब्लम को रिजोल्व। आई थिंक ये क्लियर होगा स्कोप ऑफ वेरिएबल। ये जो आंसर है, ये जो आंसर यहां पे लिखा हुआ आपने, ठीक है, इस आंसर को मैं यहां एक्सेस नहीं कर सकता डायरेक्ट। कहां पे? यहां पे इस ब्लॉक में। क्यों? क्योंकि ये आंसर जो वेरिएबल है वो सिर्फ इस ब्लॉक का पार्ट है, इस ब्लॉक का, ठीक। अगर मैं यहां पे इसको एक्सेस करने की कोशिश करूंगा यहां पे कि सी आउट आंसर, तो मुझे एरर मार देगा। क्यों? क्यों मारा? क्योंकि उसे पता ही नहीं आंसर कौन है। ये अपने ब्लॉक में देखेगा कि आंसर है कहीं पे, उसने देखा कहीं पे नहीं है, तो इसलिए वो एरर दे रहा है, इसलिए, ठीक। तो मैं जिस ब्लॉक का पार्ट होता हूं मैं वहीं उसको एक्सेस कर सकता हूं। इस फंक्शन के अंदर जो भी वेरिएबल आप क्रिएट कर रहे हैं वो सिर्फ इसी वाले ब्लॉक का पार्ट होंगे, उनको बाहर से कोई भी डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता। जब मैं उस आंसर को रिटर्न कर दूंगा वो आंसर को वो ले सकता है डायरेक्ट, ठीक। आई थिंक आपको ये क्लियर होगा। अब इससे हमें यह भी पता चला कि मेरी जो कोड है उसकी मुझे रीडेबिलिटी भी बढ़ गई, मैं उसको बार बार यूज भी कर सकता हूं। अगर मैं इसको ऐसे ना करता तो मुझे क्या करना पड़ता, इस पूरे कोड को कॉपी करके, ये वाला कोड कॉपी करके यहां पे लिखना पड़ता, यहां पे भी, फिर एक बार यहां पे, फिर एक बार यहां पे, तो मेरा कोड बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता। इसलिए हमने उसको, उस ऑप्शन को नहीं लिया। क्लियर? क्लियर। मुझे पता है इसको आर्ग्यूमेंट, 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 इसको बोलते हैं हम क्या, इसको क्या बोलते हैं, पैरामीटर, इसको parameter. Okay, I think clear है। हाँ भैया क्लियर। अब एक आता अपना डिफॉल्ट पैरामीटर। डिफॉल्ट पैरामीटर, ये डिफॉल्ट पैरामीटर क्या होता है? देखो डिफॉल्ट पैरामीटर सिंपल सा एक कहानी देता है। मान लो आपने कुछ कॉल किया ऐसे, सी आउट फैक्ट फैक्टोरियल को आपने कॉल किया ऐसे, और आपने कोई भी आर्गुमेंट पास नहीं करी, कोई भी आर्गुमेंट पास नहीं करी, ऐसे ऐसे, तो ये क्या मारेगा, एरर मारेगा। क्यों मारेगा एरर? क्योंकि यहां पे आपने इस फैक्ट नाम के फंक्शन को कॉल किया, इस फैक्ट नाम के फंक्शन को कॉल किया, ये कुछ एक्सपेक्ट कर रहा है आपसे, ये कुछ एक्सपेक्ट कर रहा है कि यहाँ पे आप कुछ मुझे ला के दें, पर आपने उसे कुछ ला के दिया ही नहीं, ठीक। यहाँ पे वो कुछ वैल्यू एक्सपेक्ट कर रहा है ना, जैसे यहाँ पे जब मैं फैक्ट ए को कर रहा था तो ए की वैल्यू मैं किसमें डाल देता था, इस एन के अंदर। वैसे ही एन कुछ वेट करता कि मेरे अंदर कुछ आ जाए, लेकिन जब मैंने इस फैक्ट को कॉल किया तो उसने कुछ दिया ही नहीं, तो परेशान हो जाएगा, वो सोचेगा कुछ एरर है। तो यहाँ पे हम डिफॉल्ट पैरामीटर या फिर डिफॉल्ट आर्गुमेंट का यूज कर सकते हैं, ठीक। तो डिफॉल्ट पैरामीटर सिंपली ये होता है कि भाई अगर कोई कुछ ही ना दे तो मैं n इक्वल टू थ्री मान लूंगा, ठीक। अगर मैं इसको रन करूं, देखो मेरा आंसर क्या आएगा, एंटर द नंबर, मान लो मैंने फोर और सेवन का करा, एंटर करा, तो देखो इसने क्या किया, जब मैंने ये वाला फैक्टोरियल वाला कोड लिखा, ठीक, इसने अगर नॉर्मल केस होता था एरर मारता, लेकिन अब मैंने इसको डिफॉल्ट पैरामीटर करा है, ये डिफॉल्ट पैरामीटर, अगर कोई कुछ ना दे तो आपको n को ये मान लेना, अगर n की वैल्यू कोई आपको कुछ ना दे तो आप n को थ्री मान लेना। जैसे इसने नहीं दिया, इसने कुछ नहीं दिया, ठीक, इसने कुछ नहीं दिया तो इसने n को थ्री मान लिया, उसके हिसाब से थ्री का फैक्टोरियल निकाल के सिक्स आंसर पे दे दिया, इस तरीके से। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। अब जैसे इसने ये वाला फैक्टोरियल कॉल किया था, यहाँ पे a, a की वैल्यू मेरी फोर थी, ठीक, तो जब यहाँ पे ये कॉल हुआ तो उसने देखा कोई वैल्यू आ रखी है तो ये n इक्वल टू फोर खुद को ले लेगा, ठीक, तब वो थ्री को नहीं लेगा, तब वो किसको लेगा, फोर को। तो इससे क्या समझा, अगर कोई मुझे फंक्शन कॉल कर रहा है और मुझे कोई पैरामीटर पास नहीं कर रहा है तो मैं अपना डिफॉल्ट पैरामीटर उठा लूंगा, ठीक। अगर उसमें डिफॉल्ट पैरामीटर नहीं है तो भैया आपका मारेगा एरर, ठीक है, कोड में मारेगा एरर, क्योंकि वो हर चीज को मैच करता है, फैक्ट से फैक्ट को मैच करेगा, फिर अगला पैरामीटर को मैच करेगा, फिर अगले वाले को मैच करेगा। आई थिंक ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। इसको आप नोट डाउन करो जो जो भी मैं आपको पॉइंट्स बता रहा हूं। अब यहां पे अभी तक मैंने देख लिया डिफॉल्ट पैरामीटर, मल्टीपल पैरामीटर हमने प्रीवियस एग्जांपल में देखा था, किसमें, सम वाले में। सम वाले में मैं यही तो कर रहा था, इंटीजर सम, ये इंटीजर ए, इंटीजर बी, ये पैरामीटर हो गए। इसको कह सकता हूं मैं मल्टीपल पैरामीटर, ये मल्टीपल पैरामीटर ले रहा है, इसको मैं मल्टीपल पैरामीटर कह सकता हूं। नाम वही है, काम सबका वही है, ठीक। तो यहां पे मतलब मल्टीपल में एक से ज्यादा पैरामीटर आ रहे हैं, तो ये वही करता है। अब देखो, अब आप में से बहुत सारे बच्चों का एक डाउट हो सकता है कि भैया जब मैं प्राइम नंबर ढूंढ रहा हूं तो क्या मैं यहां पे वाइड लगा सकता हूं, वाइड लगा सकता हूं यहां पे, यहां पे।
यहाँ पे मैंने कहा लगा सकते हो, मैंने कहा लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर आप ये रिटर्न वन नहीं कर सकते, ये रिटर्न वन नहीं कर सकते, फिर आपको ये करने का हक नहीं है। ये कह रहे हैं कि वन को रिटर्न कर दो, वन को वापस भेज दो। अगर मैं वन को रिटर्न करने की बात कर रहा हूं, ठीक है, तो वन क्या है, इंटर टाइप का, लेकिन ये कह रहा है कि मुझे कुछ भी आपसे एक्सपेक्टेशन नहीं है, ठीक। तो मेरे लिए क्या है, मेरा मेन गोल क्या था, मुझे ये तो बताना था कि जो भी नंबर मैं यहां से भेजूं वो प्राइम है या नहीं है, ठीक। तो वो प्रिंट मुझे यहीं पे करना पड़ेगा, यहीं पे करना पड़ेगा। तो मुझे पता है जब n लेस देन टू है तो सी आउट कर देना क्या, जीरो और एंडल, ऐसे करके कर सकता हूं। और फिर रिटर्न कर जाऊंगा। रिटर्न मैं ऐसे कर सकता हूं कि यहीं से कोड को खत्म करके वापस चले जाओ। मैंने रिटर्न कोई वैल्यू नहीं करी है, जब कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करता हूं तो समझ जाएगा वो वॉइड है, वो क्या है, वॉइड है। अगर आप ये रिटर्न नहीं लिखोगे तो ये नीचे भी आके कोड को रीड करेगा, ठीक। रिटर्न का मतलब ये कि इसके नीचे जाने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक, यहीं से कोड को एंड करके बाहर निकल जाओ, ठीक। अब मैं यहां पे भी मुझे वो चेंज करने पड़ेंगे, मुझे पता है यहां पे मुझे लिखना पड़ेगा सी आउट, क्या लिखना पड़ेगा, जीरो एंडल, ये लीजिए। अब यहां पे रिटर्न जीरो नहीं लिख के मैं रिटर्न कर दूंगा कि अब मुझे नीचे जाने की जरूरत नहीं है, यहीं से वापस चली जाइए। सेम काम यहां पे लास्ट में मैं रिटर्न वन कर रहा था तो सी आउट वन कर दूंगा एंडल, और रिटर्न मैं कह दूंगा कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा हूं। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक। पर वहां पे जब आप कुछ नहीं रिटर्न कर रहे हैं तब आपकी यहां पे कंडीशन चेंज हो जाएंगी। आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते क्योंकि वहां से कुछ भी वैल्यू नहीं आ रही है। जब कुछ भी वैल्यू नहीं आ रही है, आ रही है तो कुछ भी प्रिंट नहीं होगा, और कुछ भी प्रिंट नहीं होगा तो शायद वो एरर मारेगा, ठीक। तो इसको हटा देते हैं और मैं सिंपली यहाँ पे ऐसे करके अपने फंक्शन कॉल को लगा रहा हूं, प्राइम ए, ए का प्राइम ढूंढो, ठीक, प्राइम ऑफ बी ऐसे करके, क्योंकि वो वहीं प्रिंट करा दे रहा है। आपकी मर्जी आपको कहां प्रिंट कराना है, आप वहां भी करा सकते हैं, यहां भी करा सकते हैं। अगर आपको यहां पे चाहिए इस वाले में, तब आपको रिटर्न में कुछ वैल्यू को लेना पड़ेगा। ये देखिए, इसको हटा देते हैं, एंटर द नंबर थ्री सेवन, तो ये मेरा आंसर मुझे मिल गया पूरे तरीके से। तो मैंने देखा अभी भी मेरा कोड बिल्कुल सही चल रहा है। थ्री प्राइम नंबर होता है तो उसने इसको वन से प्रिंट करके ये बता दिया कि भाई आप प्राइम नंबर हैं। उसका फैक्टोरियल क्या है, फैक्टोरियल में मैंने कुछ नहीं भेजा था तो एज अ डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट उसने थ्री माना तो थ्री का फैक्टोरियल सिक्स होता है। फिर उसने इस वाले फैक्ट पे आया, फिर थ्री का फैक्टोरियल सिक्स होता है। फिर वो प्राइम ऑफ बी, उसने बोला सेवन क्या प्राइम है, उसने कहा है। फिर उसने बोला सेवन का फैक्टोरियल फाइव जीरो फोर जीरो, फिर सेवन माइनस थ्री क्या होता है, फोर, तो फोर क्या प्राइम है, नहीं है, तो जीरो आया। फोर का फैक्टोरियल ट्वेंटी फोर। इस तरीके से मैंने आउटपुट को लिया। तो मैं आपको बोल रहा हूं जब भी आप यहां से कोई वैल्यू उठा रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप उसको यहां आप उसको यूज करना चाहते हैं, तब आप रिटर्न में कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे आपको यहाँ पे पहले बुलियन चाहिए था तो आप यहाँ पे बुलियन लिख के यहां से कोई वैल्यू को रिटर्न करवा देते हैं। तो आपकी मर्जी, आप यहां भी उसको प्रिंट करवा सकते हैं या फिर आप यहां उसको प्रिंट करवा सकते हैं, वो आपकी मर्जी। जैसे मैंने यहां पे दिखाओ, ये इंट फैक्टोरियल को मैं यहां भी प्रिंट करवा सकता हूं, ठीक। फिर रिटर्न में मैं कुछ भी रिटर्न नहीं करूंगा, फिर मैं वाइड रिटर्न करूंगा। I think ये कॉन्सेप्ट भी आपका अब क्लियर हो चुका होगा। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। चलो अब बैठते हैं नेक्स्ट पार्ट की ओर। अब जो हम कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं, हम दो तरीके से फंक्शन कॉल को लगा सकते हैं, ठीक। जो आर्ग्यूमेंट हम पास करते हैं, ठीक, आर्ग्यूमेंट हमें पता है, पैरामीटर हमें थोड़ा बहुत आइडिया लग गया, तो वो Pass By Value हो सकती है या फिर Pass By Reference हो सकती है। Pass By Value का मतलब क्या है? Pass By Value का मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है पहले ये समझते हैं। Pass By Value का मतलब क्या है? मान लो ये मेरा मेन फंक्शन है, इंट मेन, ठीक, ऐसे करके मैं यहां पे आया, मैंने एक इंटीजर बनाया a इक्वल टू टेन, ठीक। हाँ, मान लो मुझे a में एक इंक्रीमेंट करना है, ठीक है, मैं बोल रहा हूं कि एक इंक्रीमेंट a के अंदर कर दीजिए बस, बाकी कुछ नहीं करना मुझे। तो मैंने कहा a के अंदर एक इंक्रीमेंट कर दो, तो मैंने कहा इसको हम फंक्शन की हेल्प से करने वाले हैं। तो मैं लिख देता हूं एक फंक्शन का नाम इंक, ठीक है, और ए, ए के अंदर एक इंक्रीमेंट कर दीजिए, कर दो बस, ठीक है, आंसर मुझे नहीं चाहिए। और उसके बाद मैं ए को प्रिंट करा दूंगा कि क्या ए में इंक्रीमेंट हुआ भी है या नहीं है, ऐसे करके मैंने लिख दिया, ठीक। अब मैं इंक्रीमेंट फंक्शन को ऊपर डिफाइन करूंगा। पहले मैंने डिक्लेयर किया इंक्रीमेंट, ठीक है, इंटीजर, यहां से ए पास करा, आप इसको ए भी ले सकते हैं, बी भी ले सकते हैं, नाम कुछ भी दे सकते हैं, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपने इसको एन दे दिया, ठीक। इसका रिटर्न टाइप क्या है, ये क्या है, ये रिटर्न करना चाहता है, मैं बोला यार मैं कुछ रिटर्न इस फंक्शन से नहीं करना चाहता, ठीक है। मेरा काम है जो यहां से ये ए है उसकी वैल्यू को एक से इंक्रीज करना है, ए, एक से उसकी वैल्यू को इंक्रीज करना है बस, मतलब ए की वैल्यू को उसको बढ़ाना है, रिटर्न वगैरह कुछ नहीं करना। तो मैं यहां पे आया तो मैंने बोला इसका जो रिटर्न टाइप होगा वॉइड, ठीक। तो मैंने बोला यार ये यहाँ पे एन को प्लस प्लस कर दो, एन को क्या कर दो प्लस प्लस, ठीक। मान लो ए की जगह में मैंने फोर भेजा, ए एक वेरिएबल था, ये मैंने भेजा किसमें, एन के अंदर, एन के अंदर ऐसे, ठीक। मैंने बोला एन को एक से इंक्रीज कर दो, एन प्लस प्लस, एन की वैल्यू हो गई फाइव, ठीक। मैं वापस आया, यहां से ये खत्म हो गया होगा, यहां पे कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, रिटर्न लिख सकते हो खाली, कुछ लिखने की जरूरत भी नहीं है। आप यहां पे आए, उसने अपना काम कंप्लीट किया, आपने सी आउट ए किया, तो प्रिंट क्या होगा, फोर प्रिंट होगा सिर्फ। उसने ए की वैल्यू को इंक्रीज नहीं किया, उसने किसकी वैल्यू को किया, इस एन की, क्योंकि ये अलग है और ये अलग है। ये होता है मेरे Pass By Value में, किसमें होता है, Pass By Value में, ठीक। आप यहां से कुछ भी पास करें, ठीक है, Pass By Value इसको हम कहते हैं, वो यहां पे अलग कॉपी बनाएगा। ऐसे उसने n बनाया इंटीजर टाइप का, उसने कॉपी कर लिया। जब आपने n plus plus किया तो सिर्फ चेंजेस इसके अंदर हुए, इसके अंदर कोई चेंज नहीं हुआ। तो इसको कहते हैं हम Pass By Value. अब आप बोलेंगे भैया ये वाइड क्यों लिखा मैंने? मैंने कहा इसका रिटर्न टाइप मैं कुछ करना नहीं चाहता था, मेरा इस, इसमें मेरा काम क्या था कि ए की वैल्यू को एक से बढ़ा दो बस, ठीक। इसमें मुझे कुछ वो तो नहीं करना था, मुझे बस ए को बाद में प्रिंट कर देना था। तो ए की वैल्यू को हम कैसे बढ़ा सकते हैं फंक्शन की हेल्प से? तो मैंने एक फंक्शन कॉल लगा दिया, ठीक, इंक्रीमेंट लिखा, इंटीजर एन लिखा, उसकी वैल्यू को एक से बढ़ाने की कोशिश करी, नहीं बढ़ी। तो क्यों नहीं बढ़ी? तो भैया उसके लिए कॉन्सेप्ट आता अपना pass by reference. Pass by reference, pass by reference क्या होता है भैया? देखो Pass By Reference सिंपल सी चीज है, ठीक। ये कहता है अगर मैंने ए को बनाया, मैं चाह रहा हूं कि इसी के अंदर वो चेंजेस हो, जब मैं यहां चेंजेस करूं तो ये क्या करेगा, मान लो ए के अंदर फोर रखा हुआ है, ठीक। Pass By Reference कैसे आइडेंटिफाई होता है? जब आप ये पैरामीटर लिखते हैं तो इसके आगे ये लिख देते हैं एन के आगे, ताकि उसे पता चले ये Pass By Reference है। अब ये क्या करेगा, ये बोलेगा कि मैं इसी ए को पॉइंट कर रहा हूं, एन बोलेगा कि मैं यही हूं, एक ए भी यही है और एन बोलेगा मैं भी यही हूं, ठीक है। अब अलग अलग कॉपी क्रिएट नहीं होगी। ये बेनिफिट होता है Pass By Reference का। समझ गए? समझ गए भैया। अब अगर मैं एन प्लस प्लस करता हूं तो वो इसके अंदर फाइव कर देगा, क्योंकि एन भी यही है, ठीक। Pass By Reference मतलब वो उसी को रेफर कर रहा है, मतलब उसी के एड्रेस को रेफर कर रहा है कि हम एक ही हैं, ठीक। अब मैंने अगर एन प्लस प्लस किया तो फोर क्या बन गया, फाइव बन गया। अब मैं अगर सी आउट ए करूंगा तो मेरा क्या प्रिंट होना चाहिए, फाइव। जी हाँ, हमारा फाइव प्रिंट हो जाएगा ऐसे करके। तो मैंने देख लिया कि जब मैं Pass By Value करता हूं तो भाई जो भी मैंने पास किया उसमें कोई चेंज नहीं होगा। जो भी अगर मैंने ए को पास किया तो ए में कुछ भी चेंजेस नहीं होंगे। लेकिन अगर मैंने Pass By Reference किया तो अगर मैंने ए को पास किया है एज अ रेफरेंस तो ए के अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन कोड के अंदर होता है तो वो यहां भी रिफ्लेक्ट होगा। यहां तक क्लियर? हाँ भैया क्लियर। तो यही दो कॉन्सेप्ट होते हैं मेरे, pass by value, pass by reference. इसका एक और कॉन्सेप्ट होता है, मान लो आपको दो वैल्यू है, उनको स्वैप करना है। दो वैल्यू है ए और बी, दोनों को स्वैप करना है, मतलब ए की वैल्यू बी में डालनी है, बी की वैल्यू ए में डालनी है। कैसे डालेंगे? ये ए है, इधर फोर रखा हुआ है, इधर बी है, इधर टेन रखा हुआ है। मैं बोला बी की वैल्यू ए में डालो, ए की वैल्यू बी में डालो, कैसे डालूंगा? आ बिगिनर के लिए बोलेंगे भैया यार सिंपल है, एक वेरिएबल ले लेता हूं सी, खुद से बना दिया। मैंने कहा बी को इसमें डाल दो, डाल दिया। मैंने कहा ए की वैल्यू इधर डाल दो, इधर डाल दिया। अब मैंने कहा सी की वैल्यू इधर डाल दो, खत्म, मैंने एक वेरिएबल बनाया एक्स्ट्रा, अब मेरी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई, हो गए दोनों स्वैप। हाँ, तो मैंने कहा स्वैपिंग मुझे करनी है किसके हिसाब से, किसके हिसाब से, एक फंक्शन कॉल से, फंक्शन कॉल से। अब सेम होगा इंटीजर, इंट मेन होगा आपका, हाँ, इंटीजर ए कॉमा बी है, हाँ, सी इन ए और बी, ठीक। मैंने स्वैप फंक्शन कॉल कर लिया, स्वैप, स्वैप कर दो ए और बी को, इन दोनों की वैल्यू को एक्सचेंज कर दो, ठीक, और सी आउट कर दूंगा उसके बाद ए और बी, ऐसे करके, ठीक है। हाँ भैया ठीक है। अब ये स्वैप कैसे होंगे, पहले मैंने यहां पर स्वैप फंक्शन लिखा, ठीक, यहां पे मैंने लिख दिया इंटीजर ए पास करो, तो चलो इसका नाम भी ए ही दे देते हैं, कुछ भी दे दो आप इसका नाम, ठीक है, बी दे दिया, कुछ भी दे सकते हो, जरूरी नहीं है वो देना। अब अगर मैं अंदर आता हूं, मुझे पता है इनकी वैल्यू को मुझे एक्सटेंड करना है, तो मैं एक वेरिएबल ले लेता हूं इंटीजर सी, ठीक, हाँ भैया। तो मैंने क्या करा, सबसे पहले ए की वैल्यू सी में डाल दी, ए की वैल्यू सी में डाल दी, अब ए के अंदर डाल दिया बी को और फिर बी के अंदर डाल दिया सी को, ऐसे करके। क्या यहाँ पे कुछ रिटर्न करने की जरूरत थी? मुझे स्वैप करना था सिर्फ, सिर्फ कुछ रिटर्न करने की जरूरत नहीं है। मैं सोच रहा हूँ कि ए और बी में खुद ही वो एक्सचेंज हो जाएंगे, तो यहाँ पे रिटर्न टाइप कुछ नहीं चाहिए, वॉइड है, मुझे कुछ आंसर में तुमसे नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ उनको स्वैप कराना था, मुझे कुछ भी प्रिंट वगैरह नहीं कराना, ठीक है, प्रिंट वो खुद ही हो जाएंगे, मुझे सिर्फ वैल्यू को क्या करना है, स्वैप करना है, मुझे और कुछ नहीं करना था, ठीक। ये यहां से कुछ भी आंसर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है, कुछ आंसर एक्सपेक्ट कर रहा था, आप खुद से पूछिए एक बार, वो कुछ एक्सपेक्ट कर रहा था उससे, वो क्या कह रहा था कि जो तुम्हें दो वैल्यू तुम्हें दे रहा हूं उनको स्वैप कर दो। क्या वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि तुम मुझे इंटीजर टाइप का आंसर दो या फिर तुम मुझे बुलियन टाइप का दो, ऐसा कुछ एक्सपेक्ट कर रहा था? नहीं कर रहा था। जैसे ही वो ये कर रहा था इंक्रीमेंट वाला जो हमने देखा था, ये वाला, ये क्या कह रहा था, वो कह रहा था बस ए की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर दो, बस यही आदेश दे रहा था, यही यही कर रहा था ना ये वाला फंक्शन कि ए की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर दो, यही कर रहा था, उसके अलावा तो कुछ नहीं कर रहा था, है ना। तो वो कुछ भी आंसर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा वहां से, यही। लेकिन जो उससे पहले हमने कोड देखे थे वो कह रहा था कि ये नंबर प्राइम नंबर है या नहीं है, यस नो में आंसर मांग रहा है, ठीक। इस नंबर का फैक्टोरियल बताओ मुझे, मतलब आंसर चाहिए मुझे, किस टाइप में मिलेगा, इंटीजर टाइप में। तो फैक्टोरियल वाले के लिए मैंने इंटर टाइप का लिया था, पर यहां पे जरूरत नहीं थी। यहां पे कह रहा है कि स्वाइप कर दो दोनों वैल्यू को, वो आपसे कुछ आंसर लेना नहीं चाहता, ठीक। हाँ भैया समझ आ गया, ये मैंने लिख दिया। अब यहां पे क्या होगा, देखो ये ए है ये बी है, मान लो ए बी में मैंने फोर और सिक्स पास किए, ये ए ये बी, इसमें मैंने फोर और सिक्स पास। जब मैंने इसे Pass By Value किया, ये Pass By Value है क्योंकि इसके अंदर रेफरेंस आगे कुछ भी नहीं है, ये Pass By Value होता। मैंने बोला इसके अंदर ये ए है, ये अलग से ही बनेगा, ये बी अलग से बनेगा, इन दोनों के अंदर फोर और सिक्स चलेगा। इंटीजर सी नाम का क्रिएट हुआ, सी नाम का क्रिएट हुआ। मैंने कहा ए की वैल्यू सी में डाल दो, ए की वैल्यू सी में डाल दो, तो यहां डाल दो। बी की वैल्यू ए में डाल दो, बी की वैल्यू ए में डाल दो, ये डाल दी। सी की वैल्यू बी में डाल दो, सी की वैल्यू बी में डाल दो, ये लो, एक्सचेंज हो गए, फंक्शन खत्म। मैं फिर से यहीं वापस, यहां पे वापस। अब देखो यहां पे मैंने कुछ नहीं लिखा है क्योंकि वो कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है। वहां पे मैंने वाइड लिखा हुआ है तो यहाँ पे वाइड रिटर्न होगा, मतलब कुछ भी रिटर्न नहीं होने वाला। तो यहाँ पे मैंने उसको होल्ड करने के लिए कुछ भी नहीं रखा हुआ है। मैंने करा सी आउट ए बी, ये ए और ये बी इसको पॉइंट कर रहा है, ठीक। तो प्रिंट क्या होगा, फोर और सिक्स। तो मुझे तो इनको स्वैप करना था, स्वैप मैंने यहां भी करा, क्यों नहीं हुआ? क्योंकि मैंने एज अ रेफरेंस उन्हें पास नहीं किया। अब एज अ रेफरेंस बोलने का मतलब ये होता है, अब आपकी कंप्यूटर की मेमोरी होती होगी, होती होगी, होती है, ये ऐसे आपकी मेमोरी दिखती है, बहुत ध्यान से देखो, ऐसे ऐसे होंगे, बहुत सारे ट्रांजिस्टर होंगे इसके अंदर, ऐसे ऐसे करके होंगी, ऐसे ऐसे करके होंगी, ट्रांजिस्टर होंगे, ऐसे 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 करके ट्रांजिस्टर लगे होंगे और इतनी बड़ी मेमोरी होगी, ठीक। तो इसको अगर नाम दे देंगे हम zero one two three four five six, कुछ तो नाम देंगे ना कि जीरो वाला transistor first second third fourth fifth, ऐसी होगा। तो इन्हीं को हम एड्रेस बोल देते हैं, ये एड्रेस है, ये क्या है, एड्रेस है कि ये जीरो एड्रेस पे, ये फर्स्ट एड्रेस पे, सेकंड पे। मान लो आपने एक बिल्डिंग खोली है, ठीक है, आपने वहां पे सौ घर बना दिए, तो हर घर का एड्रेस कैसे, कैसे दोगे कि ये जीरो घर है, ये फर्स्ट घर है, ये सेकंड घर है, ये थर्ड घर है, ये फोर्थ घर है, ऐसी दोगे ना, एड्रेस दोगे ना सबको, ताकि आइडेंटिफाई कर पाऊं कि मुझे कहां पे जाना है एग्जैक्टली। वैसे इस पे भी देना पड़ेगा एड्रेस, तो zero one two three four five six, ठीक है, वहीं पे मेरे डेटा स्टोर होंगे। तो मान लो मेरा ए स्टोर है यहां पे, तो उसने कहा दिया कि फोर आपका यहां पे स्टोर है मेमोरी में, उसने कहता है बी आपका यहां पे स्टोर है मेमोरी, कहीं पे भी हो सकता है, यहां पे स्टोर है सिक्स, ठीक। ये मेमोरी के अंदर आपके ऐसे स्टोर हो रहे हैं। जब मैं क्या करता हूं, Pass By Reference करता हूं, Pass By Reference, तो कहता है कि जो इसका एड्रेस है, जो जिस मेमोरी लोकेशन को ये इंडिकेट कर रहा है, उसी को ये वाला ए भी इंडिकेट करेगा। कब? जब मैं यहां ये करूंगा, ये रेफरेंस मतलब उसका रेफरेंस, उसका एड्रेस उसको बता रहा है, उसका एड्रेस ही उसे बता रहा है कि भाई इसी वाले एड्रेस वाले को हमको पॉइंट करना है। तो ये वाला ए भी, ये ये ए तो कर ही रहा था पॉइंट, ये जो सेकंड ए है ये भी इसी को पॉइंट कर रहा है, ये वाला बी इसको पॉइंट कर रहा था, और ये वाला बी भी उसी को पॉइंट करेगा जब मैं Pass By Reference करूंगा। ठीक, अब जब वो एक्सचेंज सीधा किस पे लगेंगे, इसी पे लगेंगे, फिर इसी पे एक ही मेमोरी लोकेशन को दोनों पॉइंट आउट कर रहे थे, ये ए ये बी और ये ए बी भी यही है, यही है, दोनों सेम है। सेम लॉजिक यहां पे फॉलो होगा। सी ये रहा, पहले ए की वैल्यू सी में डाली, फिर बी की वैल्यू ए में डाली, फिर सी की वैल्यू इसमें डाली, ऐसे करके। अब जब मैं प्रिंट कराने आया सी आउट ए बी, तो ए के में सिक्स रखा है, बी में फोर रखा है, ऐसे करके पास हो। तो Pass By Reference हमें समझ आ गया कि वो एक ही मेमोरी लोकेशन को इंडिकेट दोनों कर रहे हैं, मुझे अलग से कॉपी बनाने की जरूरत नहीं है। जब Pass By Value करता हूं तो एक ए तो इसको पॉइंट कर रहा है, किसको, इसको, इसको, दूसरा ए कहीं भी पॉइंट कर सकता है जहां पे फोर रखा होगा, ए पॉइंट कर रहा होगा, फोर यहां कॉपी मार देगा। सेम कहानी यहां पे भी, इस बी की भी, कि बी इस वाले को कर रहा होगा, ये वाली लोकेशन को। जब मैं Pass By Value करता हूं, जो भी आप वहां पे स्वैप कर रहे थे वो सिक्स यहां स्वैप हो रहा था और फोर सिक्स यहां पे आ रहा था, सॉरी फोर यहां पे आ रहा था, ठीक। तो चेंजेस वो इस मेमोरी लोकेशन में हुए थे, लेकिन जब आप पॉइंट प्रिंट करा रहे थे तो वो इन दोनों को प्रिंट करा रहा था। I think ये क्लियर होगा। मेमोरी भी सेम काम करती है जैसे रियल वर्ल्ड एग्जांपल करता है। जहां भी, भी आपका डेटा स्टोर है, ठीक, उसका एड्रेस होना चाहिए आपके पास, और वही एड्रेस ये जो इंट एन वगैरह लिखता हूं ना मैं, इनके पास ऑटोमेटिकली रहता है। ठीक, ये देखेगा कि एन है वो किस टाइप का है, इंट टाइप का, तो उसी मेमोरी में कहीं पे लोकेशन मिल जाएगी। तो इसके पास वो एड्रेस बना रहता है कि मैं किस एड्रेस पे हूं, मैं उस एड्रेस पे प्रेजेंट हूं, इनके पास रहता हूं। I think ये समझ आ गया होगा। अब इसके हम code पार्ट पे चलते हैं। अब मेरा गोल है कि दो नंबर को स्वैप कराना, दो नंबर को स्वैप कराना। तो पहले अगर मैं सोचता कि अगर मुझे फंक्शन के थ्रू उसको स्वैप कराना है तो मैं क्या बोलूंगा, सी इन ए और बी को मैंने ले लिया और मैं ये फंक्शन लगा दूंगा स्वैप नाम का, स्वैप, ये लीजिए। ठीक, अब अगर मैं इसको स्वैप करता हूं ए और बी को, नॉर्मल मैंने ऐसे भेजा, ठीक, क्या वो स्वैप होंगे? तो मैं यहां पे उसको प्रिंट कर देता हूं उनकी वैल्यू को, उसके बाद सी आउट ए और बी ऐसे करके, ताकि मुझे आंसर पता चल पाए। अब मैंने यहां पे आ गया, मुझे स्वैप करना है उनके दोनों को, ए को बी में डालना है, बी को ए में डालना है, तो रिटर्न टाइम मुझे कुछ नहीं चाहिए। ठीक, नाम क्या है, स्वैप, हाँ भैया, इंटीजर मैं ए और इंटीजर बी ही उसे मान लेता हूं, नाम दोनों के सेम हो सकते हैं, इसके और इसके भी, नाम में कुछ नहीं रखा है। अब इसको कहता हूं मैं Pass By Value, Pass By Value, सिर्फ वैल्यू को पास कर रहा हूं। अब अगर मैं इसको एग्जीक्यूट कराने की कोशिश करूं, मान लो मैं इंटीजर सी लिया, मुझे पता है सी में ए को डाल दो, ए के अंदर बी डाल दो और बी के अंदर सी डाल दो, ऐसे करके मैं स्वैप को एग्जीक्यूट करवा देता हूं। अब अगर मैं इसको रन करूं तो देखो यहां पे पहले मुझे वैल्यू डालनी पड़ेगी फोर और सेवन, ए में फोर गया, बी में सेवन गया, रिजल्ट हमारा कोई भी वो स्वैप नहीं हुए। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो मैंने वैल्यू भेजी थी ए और बी को, उसको भेजा था मैंने pass by value, pass by value. I think clear हो गए। हाँ भैया ये क्लियर है। तो मैंने बोला जब Pass By Value होता है तो दोनों की डिफरेंट डिफरेंट कॉपीज बनती हैं, इसलिए वो आपस में क्या नहीं हुए, एक्सचेंज नहीं हुए। अगर मैं इसे Pass By Reference कर देता ऐसे ऐसे, और फिर अगर इस, इसी code को रन करूं, मान लो अब मैं इसके अंदर डाल रहा हूं थ्री और एट, तो अब वो एक्सचेंज हो चुके होंगे। ए की वैल्यू बी में जा चुकी है, बी की वैल्यू ए में जा चुकी है, वो मुझे यहां से पता चला। I think ये आपको क्लियर होगा। तो इस वाले को कहते हैं हम pass by reference, pass by reference, reference. भैया जब Pass By Reference करते हैं तो ये ए और ये ए, इन दोनों का नाम सेम होना चाहिए। मैंने कहा जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। ये बी और ये बी, इनका नाम सेम होना चाहिए, मैंने कहा नहीं है जरूरी, सिर्फ रेफरेंस का होना जरूरी है, नाम सेम होना जरूरी नहीं है आपका। I think आपको क्लियर हो गया होगा कि हम स्वैपिंग किस तरीके से कर रहे हैं एग्जीक्यूट। अब देखो इसी में एक कॉन्सेप्ट और आता है आपका फंक्शन ओवरलोडिंग का। ये क्या होता है देख लेते हैं। फंक्शन ओवरलोडिंग, मान लो आपको फ्लोट टाइप की वैल्यू को स्वैप करना है, फ्लोट टाइप की वैल्यू को, ठीक। तो यार मुझे पता है फ्लोट टाइप की वैल्यू को भी स्वैप करना है, तो मैंने क्या करा उसका नाम भी स्वैप ही दे दिया। अच्छा ओके, और वहां पे मैंने लिख दिया फ्लोट दो वैल्यू, इसको ले लेता हूं सी और इसको ले लेता हूं फ्लोट डी, ठीक, फ्लोट ऐसे करके, ठीक है। यहां पे मैं लिख देता हूं एक आर में डाल दिया मैंने सी को, सी में ले लिया मैंने डी की वैल्यू और डी में डाल दी मैंने लास्ट में आर की वैल्यू, ऐसे करके मेरा स्वैप हो जाएगा। अब मुझे पता एज अ रेफरेंस ये पास होगा, ये एज अ रेफरेंस ऐसे करके, ठीक। अब इसमें क्या करा मैंने, मैंने यहां पे इंटीजर टाइप की वैल्यू ले ली थी, ठीक। अब मान लो यहां पे मेरे पास फ्लोट टाइप की वैल्यू मैं ले रहा हूं, float F one comma F two, ठीक है। एफ टू के अंदर डाल दिया मैंने थ्री पॉइंट सिक्स और एफ वन के अंदर डाल दिया मैंने फोर पॉइंट एट, इस टाइप से। मैं चाह रहा हूं एफ वन और एफ टू की वैल्यू भी एक्सचेंज हो जाए, एफ वन और एफ टू की वैल्यू भी एक्सचेंज हो जाए। अब अगर मैं यहां पे अगर कॉल करता हूं स्वैप एफ वन और एफ टू को, एफ वन और एफ टू को इस टाइप से, तो ये कौन सा वाला स्वैप दिखेगा? तो इसने देखा ये स्वैप यहां पे लिखा हुआ है, तो ये देखेगा स्वैप यहां पे भी लिखा हुआ है, यहां पे भी लिखा हुआ है। फिर उसके बाद वो चेक करेगा कि जो मैंने एफ वन और एफ टू है ये किस टाइप के हैं। इसने देखा एफ वन मेरा किस टाइप का फ्लोट, तो उसने बोला अच्छा मुझे इसके पास जाना है। यहां पे इंट लिखा था तो इंट वाले के पास नहीं गया, उसे पता चल गया कि मुझे इस वाले फ्लोट के पास जाना है। दूसरा वाला जो एफ टू है वो भी फ्लोट टाइप का है, तो उसे पता चल जाएगा उसको इसके पास जाना है। तो जब वो उसके पास गया तो उसने उसको एक्सचेंज करके दे दिया। तो अगर मैं यहाँ पे प्रिंट कराऊं उनको किसको, F1 और F2 को, तो आप देखोगे वो एक्सचेंज हो चुके होंगे। F2 ये लीजिए, इसके बाद मैं एंडल डाल देता हूं यहाँ पे एक, ये लीजिए, इसको रन करते हैं। हाँ भैया, यहाँ पे दो वैल्यू डाल देता हूं, 4 और 7, तो मेरे पास आंसर आ चुका है। क्या आंसर आया, 4 7 मैंने इंटीजर डाला तो वो 7 4 तो उसने ये वाले एक्सचेंज कर दिया। मैंने F1 में 4.8 डाला था, F2 में 3.6 डाला था, तो क्या हुआ, 3.6 F1 के अंदर चला गया, 4.8 F2 के अंदर चला गया। तो ये मैंने यहाँ पे देखा। अब यहाँ पे हम मैं आपको, आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताऊं फंक्शन ओवरलोडिंग का, ठीक। अगर मैं इस लाइन को हटा दूं, मान लो इसका नाम, मान लो इस स्वैप का नाम चेंज कर लेता है ऐसे SWAP और SWAP दोनों का मैंने कैपिटल कर दिया, ठीक। अभी मैं बताऊंगा वो मैं क्यों कर रहा हूं। SWAP और SWAP ये मैंने कर दिया, ठीक। अभी मैं आपको उसका रीजनिंग बताऊंगा। अब मैं अगर इसको रन करूं, मान लो मैंने 3 और 4 को कराया, तो मैंने एग्जीक्यूट कराया तो 3.6 और 4.8 सब कुछ एग्जीक्यूट हो गया। अब अगर मैं क्या करूं, ये वाला स्वैप फंक्शन हटा दूं तो क्या होगा, रन किया, पहला एरर मारा। एरर क्यों मारा, पहला क्वेश्चन ये होना चाहिए। मैंने कैपिटल एस क्यों किया वो मैं भी अब आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। इसने एरर क्यों मारा, क्योंकि जब मैंने स्वैप फंक्शन कॉल किया, ठीक है, तो इसने देखा स्वैप फंक्शन तो है यहाँ पे, यहाँ पे स्वैप फंक्शन तो है। फिर इसने देखा जो मेरे पास F1 रखा हुआ है वो फ्लोट टाइप का है और F2 भी क्या है, फ्लोट टाइप का है। यहाँ पे भी दो पैरामीटर है, लेकिन ये पैरामीटर किस टाइप के हैं, इंट टाइप के। किस टाइप के हैं, इंट टाइप के। तो मतलब ये वाला फंक्शन मेरा नहीं है। तो जो प्रीवियसली मैंने देखा था ये वाला, ठीक, तो मैं एक नाम के दो फंक्शन बना सकता हूं, लेकिन उनके पैरामीटर अलग अलग होने चाहिए। क्या होनी चाहिए, पैरामीटर अलग अलग होने चाहिए। तो मैंने देखा जो इसके पैरामीटर्स हैं ये क्या है, इसमें जो पैरामीटर है ये फ्लोट टाइप का है, ये भी फ्लोट टाइप का है, ठीक। तो यहां से वो इशू रिजॉल्व हो गया, इसलिए इसने एरर मारा क्योंकि इसको अपने टाइप का नहीं मिला। जब स्वैप वाला ढूंढने जाएगा तो उसने देखा एक स्वैप ये है, एक स्वैप ये है, कंफ्यूज हो जाएगा। तो इसी कंफ्यूजन को कहते हैं फंक्शन ओवरलोडिंग, कि फंक्शन ओवरलोड हो चुके हैं, मतलब एक टाइप के दो फंक्शन आ चुके हैं, ठीक। पर वो डिफरेंट किसमें होते हैं, आर्ग्यूमेंट में। ये आर्ग्यूमेंट में कई बार तीन आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं, कभी चार हो सकती है, कभी एक हो सकती है, पर वो उनके आर्ग्यूमेंट में कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा। यहाँ पे क्या डिफरेंस था, ये इंटर टाइप के हैं और ये फ्लोट टाइप के हैं, ये डिफरेंस था। तो इसी को मैं फंक्शन ओवरलोडिंग बोलते हैं, जब मेरे फंक्शन के सेम नेम हो लेकिन वो आर्ग्यूमेंट में डिफरेंट हो, ठीक। तो हमने इसको एक बढ़िया नाम दिया था स्वैप। अब यहां पे एक अमेजिंग चीज बताऊं, बढ़िया सी, हाँ, मैं अगर आपको बोलूं कि आप पूरा कोड हटा दो, पूरा कोड, ठीक, और ये एस ऐसा लिख दो स्मॉल में, और इस एस को भी स्मॉल में लिख दो, मैंने कहीं भी फंक्शन यूज नहीं किया और इसको अगर मैं रन करूं, मान लो मैंने थ्री और सिक्स डाला है, ये अभी भी आंसर लिख के दे रहा है। कैसे दे रहा है भैया? ये अभी भी आंसर लिख के दे दे रहा है मुझे। तो यहां तो आपने स्वैप फंक्शन को कॉल किया ए कॉमा बी, कोई फंक्शन तो आपने बनाया नहीं है, ना डिक्लेयर किया ना डिफाइन किया, फिर भी ये आंसर लेके दे दे रहा है। कैसे भैया? तो मैंने कहा ये बहुत सिंपल आंसर है। क्यों? मैंने कहा कंप्यूटर के कुछ इनबिल्ट फंक्शन होते हैं। जी हाँ, कंप्यूटर के पास भी, अपने C plus plus के पास भी इनबिल्ट फंक्शन है, जिस फंक्शन का नाम भी स्वैप है। जी हाँ, इनबिल्ट फंक्शन मतलब कि वो फंक्शन पहले से ही C plus plus में प्रेजेंट है। अगर आप उन्हें कॉल करते हैं ऐसे ऐसे, तो वो आपको ऑटोमेटिकली ए और बी को स्वैप कर देंगे। वो खुद से ही बने हुए हैं, पहले से ही बने हुए हैं। क्लियर? मतलब वो फंक्शन इनबिल्ट फंक्शन है, मतलब पहले से ही बने हुए हैं। और जब आपने स्वैप ए कॉमा बी करा, इसने यहां पे देखा लोकल में कि कुछ नहीं है, तो इसने अपने इनबिल्ट वाले फंक्शन को कॉल किया। कौन से वाले को? इनबिल्ट, जो पहले से ही बने हुए हैं। ठीक, तो आप ऐसे करके भी एक्सटेंड कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं इसी स्वैप को कैपिटल एस कर दूं तो ये कैपिटल एस डब्ल्यू ए पी नहीं बना हुआ है इनबिल्ट। रन करूंगा एरर मारेगा, देखो सीधा एरर मारा, ये नहीं बना हुआ है। ठीक, तो कुछ कुछ इनबिल्ट हमारे फंक्शन होते हैं जो हमें ऐसी हिदायत देते हैं कि मैं किसी भी चीज को फटाफट से सॉल्व कर पाऊं। मुझे दो नंबर को स्वैप करना है तो उसके लिए उन्होंने इनबिल्ट फंक्शन हमें ऑलरेडी बना के दे रखे हैं। ऐसी बहुत सारे इनबिल्ट फंक्शन है। मान लो आपको किसी नंबर का स्क्वायर रूट निकालना है तो उसको भी आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। डायरेक्ट स्क्वायर रूट एक्स करोगे तो आपको सीधा आंसर मिल जाएगा। इतने इस लेवल पे हम आगे पहुंच चुके हैं। इनबिल्ट फंक्शन पहले से बने हैं जो हमारे कंप्यूटर ने बनाए हैं। ये जो फंक्शन है ये यूजर बिल्ड फंक्शन है जिनको मैं बना रहा हूं। ये S W A P inbuilt function में नहीं है। कौन सा वाला है? Small S W A P. इसलिए जब मैं आपको एग्जांपल समझा रहा था तो वहां पे मैंने कैपिटल एस का यूज किया, ठीक, ताकि हमारी जो अंडरस्टैंडिंग हो थोड़ी बेटर हो। तो जब हम खुद से फंक्शन बनाते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे स्वैप नाम का बनाया और अगर मैंने उसको यहाँ पे क्या करा है, बनाया है इस स्मॉल स्वैप को, तो मेरा वाला फंक्शन मेरे स्मॉल वाले स्वैप को कॉल करेगा, तब वो इनबिल्ट को नहीं करेगा। अगर मैंने नहीं बनाया तब वो जाके इनबिल्ट फंक्शन में देखेगा जो कंप्यूटर ने पहले से बना रखे हैं, उसने देखा अच्छा वहां प्रेजेंट है तो वहीं की प्रॉपर्टी ले लेगा। तो आप अगर उस इनबिल्ट फंक्शन को खोलोगे तो उसने भी वही सेम काम कर रखा जो हमने करा होगा। आई थिंक आज आपको ये सारे जो कॉन्सेप्ट हैं अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। हमने आज बहुत डिटेल में सब कुछ कवर किया। चलते हैं वीडियो की ओर। आई थिंक आज की वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा फंक्शन के बारे में। हमने सीखा कि फंक्शन क्या होते हैं, उनकी जरूरत क्यों पड़ती है, Pass By Value क्या होती है, Pass By Reference क्या होता है, फंक्शन ओवरलोडिंग क्या होता है। तो हमने आज सब ये डिटेल में समझा। तो मैं चाहता हूं ये चीजें आप एक बार बैठ के प्रैक्टिस करें। HomeWork Sheet मैंने आपको दी है, उसको जाके सॉल्व करें। क्वेश्चन कुछ अलग नहीं होने वाले, जो मैं हमने प्रीवियस उसमें सॉल्व करें वही हम सॉल्व कर रहे वाले हैं, बस उनको हम फंक्शन के तरीके से सॉल्व कर रहे होंगे।
तो यार मिलता हूं आपको कल नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।